नमस्कार दोस्तों, चलिए आज बात करेंगे Differential Equation के बारे में। तो जैसा कि आप जानते हैं, इस वीडियो सीरीज में हम class 12 मैथमेटिक्स के हर एक चैप्टर के वन शॉट वीडियो डिस्कस कर रहे हैं, जिसमें एक ही वीडियो में जिसका ड्यूरेशन वन एंड हाफ आवर से फोर टू फाइव आवर्स तक हो सकता है, depending on the length and number of topics in the chapters. एक ही वीडियो में पूरा चैप्टर, जितने भी टॉपिक्स है, जितनी भी थियरीज है, जितने भी फॉर्मूला, जितने भी कंसेप्ट है, वो सब टॉपिक वाइज डिस्कस करते हैं। एंड हर एक टॉपिक के एंड में उसके कुछ स्टैंडर्ड mcqs भी डिस्कस करते हैं, जिससे आपको एग्जाम में mcq सॉल्व करने में बेनिफिट मिले। इसके साथ साथ ये सीरीज में हमारा गोल ये है कि जब भी आप किसी भी mcq को अटेम्प्ट करें तो जल्दी से जल्दी आंसर तक कैसे पहुंच पाए, मतलब कि स्पीड इंप्रूवमेंट, ये भी टारगेट है। इसके अलावा Differential Equation की बात करें तो ये जो चैप्टर है ना, ये मेनली दो पार्ट में डिवाइडेड है, जिसका एक सेगमेंट है Formation of Differential Equation और सेकेंड पार्ट है सॉल्यूशन ऑफ Differential Equation. इसके बारे में डिटेल में डिस्कशन करेंगे वीडियो में आगे। तो चलिए स्टेप बाय स्टेप स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं कि Differential Equation क्या होता है और चैप्टर में क्या-क्या स्टडी करने वाले हैं। चलिए, तो सबसे पहले अगर हम बात करें व्हाट इज Differential Equation, तो एक ऐसा इक्वेशन है, equation in which dy by dx, जिसको लोग y डैश भी बोलते हैं, d two y by d x two, जिसको आप y डबल डैश भी बोलते हैं, etcetera terms are present is called Differential Equation. इस तरीके के टर्म्स जिस भी इक्वेशन में प्रेजेंट होते हैं उसको बोलते हैं Differential Equation. नाउ चैप्टर के बारे में अगर हम बात करें तो जैसा कि मैं आपको बता रहा था, Differential Equation जो है ना, उसमें दो टाइप के क्वेश्चंस हम स्टडी करने वाले हैं। सबसे पहले जिसमें हम बात करेंगे Formation of Differential Equation, और दूसरे टाइप के क्वेश्चन जिसमें हम बात करेंगे सॉल्यूशन ऑफ DifferentialEquation। बहुत ही ध्यान से समझेंगे अगर तो ये पूरा चैप्टर आपके लिए इजी हो जाएगा, क्योंकि ये जो है ना कोर कंसेप्ट है। ये दो टाइप के क्वेश्चन बिल्कुल एक दूसरे के ऑपोजिट हैं और मैक्सिमम स्टूडेंट्स जो है यहीं पे कंफ्यूज हो जाते हैं। तो बहुत ही मामूली, सिर्फ एक मिनट में मैं आपको समझा दूं कि फर्स्ट पॉइंट जिसमें आपको सॉल्यूशन दिया होगा और आपको बोलेंगे कि DifferentialEquation फाइंड करो, और दूसरा टाइप का क्वेश्चन जिसमें आपको DifferentialEquation गिवन होगा और आपको उसका सॉल्यूशन फाइंड करना होगा। आपको सिर्फ ये ध्यान रखना है कि DifferentialEquation फाइंड करना है तो DifferentialEquation क्या होता है, ऐसे इक्वेशंस जिसमें dy by dx वाले टर्म्स हो, मतलब कि डिफरेंशियल कोएफिशिएंट हो। तो किसी भी इक्वेशन में डिफरेंशियल कोएफिशिएंट की एंट्री कब होती है, जब आप उस इक्वेशन को डिफरेंशिएट करेंगे तो। मतलब कि जब भी आपको DifferentialEquation फाइंड करना है तो जो भी इक्वेशन आपके सामने है आप उसका डिफरेंशिएशन करेंगे। दूसरी चीज, अगर DifferentialEquation दिया है और आपको सॉल्यूशन फाइंड करना है तो DifferentialEquation गिवन है, इसका मतलब कि dy by dx या d2y by dx2 ऐसे टर्म्स होंगे इक्वेशन में, उसको रिमूव करना है। ये तभी हो सकता है जब आप उस इक्वेशन को इंटीग्रेट करेंगे। एक बार फिर से मैं रिपीट करूं, अगर सॉल्यूशन दिया है और DifferentialEquation फाइंड करना है तो आपको क्या करना है, डिफरेंशिएशन करना है। दूसरी चीज, अगर DifferentialEquation दिया है और आपको सॉल्यूशन फाइंड करना है तो आप क्या करेंगे, इंटीग्रेशन। ये दो चीजें अगर आप समझ लेते हैं तो बाकी का चैप्टर आपके लिए बहुत ही इजी हो जाएगा। चलिए तो स्टार्ट करते हैं chapter with the very first topic which is order and degree of DifferentialEquation। तो देखिए, कोई भी DifferentialEquation दिया होगा उसका ऑर्डर एंड डिग्री अगर आपको फाइंड करना है तो कैसे फाइंड करेंगे। तो यहाँ पे मैं कुछ DifferentialEquation लिख रहा हूं, यहाँ पे उसका ऑर्डर क्या होगा और यहाँ पे है उसके डिग्री। ठीक है, सबसे पहला DifferentialEquation मान लीजिए बहुत ही simple, dy by dx all square minus three x equal to five, ऐसा कोई DifferentialEquation है।
तो सबसे पहली बात, क्या ये Differential Equation है? आंसर इज यस। कैसे पता चला? तो यहाँ पे आप देखेंगे अगर, तो जो Differential Equation है वो कैसे बना होगा। पहले आपके पास कोई एक सॉल्यूशन होगा, आपने उसको डिफरेंशिएट किया होगा, कितनी बार डिफरेंशिएशन करने से ये इक्वेशन आया होगा, तो dy by D x है, इसका मतलब एक बार डिफरेंशिएशन हुआ होगा, इसका मतलब इस जो Differential Equation है इसका ऑर्डर है एक। दूसरी बात करें अगर डिग्री की, तो जो हाईएस्ट डिफरेंशियल कोएफिशिएंट है, जहां से आपने ऑर्डर निकाला, उस टर्म का जो पावर होगा उसको बोलेंगे डिग्री ऑफ Differential Equation. एक और एग्जांपल फिर क्वेश्चंस करेंगे। मान लीजिए d two y by d x two minus d y by d x whole cube, यहाँ पे मान लीजिए स्क्वायर है, minus log x equal to three. तो आप देखिए सबसे पहले आपके पास कोई एक इक्वेशन रहा होगा, आपने उसको डिफरेंशिएट करके ये Differential Equation फाइंड किया होगा। तो सोचो आपने एक इक्वेशन को कितनी बार डिफरेंशिएशन किया होगा कि आपको ये Differential Equation मिला होगा। तो इसमें d two y by d x two वाली टर्म से मतलब दो बार डिफरेंशिएशन हुआ होगा, मतलब कि इसका ऑर्डर होगा टू। और जहां से आपने जिस टर्म से ऑर्डर निकाला है उसका डिग्री देखना है। देखिए हाईएस्ट डिग्री तो थ्री है, but degree of Differential Equation will be two. I hope यहां तक की बात आपकी पकड़ में आ गई होगी। एक और चीज मैं आपको बताता हूं कि मान लीजिए Differential Equation ऐसा है, dy by d x minus log d two y by d x two equal to sine x, ठीक है। तो अब यहाँ पे आप देखेंगे तो ये Differential Equation है वो दो बार डेरिवेटिव किसी का करके आया होगा, तो इसका ऑर्डर तो होगा टू, लेकिन इसका जो डिग्री है ना ये नॉट डिफाइन होगा। कैसे, ये समझना बहुत ही जरूरी है। इसके लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज मैं आपको बताने जा रहा हूं, आप इसको ध्यान से नोट करना। जब भी आपके पास Differential Equation है उसमें e की पावर में कोई भी डिफरेंशियल कोएफिशिएंट आ जाए, डिफरेंशियल कोएफिशिएंट मतलब ये जो है ना ये सारे, इसको बोलते हैं डिफरेंशियल कोएफिशिएंट। ये डिफरेंशियल कोएफिशिएंट है, ये भी डिफरेंशियल कोएफिशिएंट है, क्लियर। तो आपके पास जो भी Differential Equation है उसमें अगर e की पावर में डिफरेंशियल कोएफिशिएंट आ जाए, first case, second case log के अंदर कोई भी डिफरेंशियल कोएफिशिएंट आ जाए किसी भी ऑर्डर का, थर्ड केस कोई भी Trigonometric फंक्शन के अंदर डिफरेंशियल कोएफिशिएंट आ जाए, या फिर किसी इनवर्स ट्रिगोनोमेट्रिक फंक्शन के अंदर भी किसी भी ऑर्डर का डिफरेंशियल कोएफिशिएंट आ जाए, ये सारे केसेस में degree of differential equation is not defined या अनडिफाइंड होता है, ये ध्यान रखना है। क्लियर? क्वेश्चंस करेंगे तो आपको और थोड़ा सा आइडिया मिलेगा। चलिए बात करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। बहुत छोटे-छोटे क्वेश्चन स्टार्टिंग में करेंगे, जैसे जैसे वीडियो आगे जाएगा वैसे वैसे लेवल इसका इंक्रीज होता जाएगा। याद रखना है आपको, we are preparing for one mark MCQs, तो बहुत हायर लेवल के एमसीक्यूज या क्वेश्चंस यहाँ पे आप एक्सपेक्ट नहीं कर सकते हैं। चैप्टर को बहुत बेसिक लेवल पे हम डिस्कस करेंगे, मैक्सिमम क्वेश्चंस प्रैक्टिस करेंगे। मेन टारगेट इस वीडियो का है gujcet का एग्जाम एंड Gseb बोर्ड का एग्जाम में जो पार्ट ए होता है वो। इसके अलावा और भी जितने भी एग्जाम्स होते हैं जिसमें वन मार्क एमसीक्यूज होते हैं उसके लिए ये बहुत ही स्टैंडर्ड एमसीक्यूज हैं। And if you are preparing for JEE Main and advance तो ये वीडियो भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है, क्योंकि फंडामेंटल अगर बेसिक्स आपको स्ट्रॉन्ग करना है तो वो यहाँ से मिलेगा। बहुत बार ऐसा होता है कि बच्चे हायर लेवल के क्वेश्चन पे चले जाते हैं बट बेसिक वीक रह जाता है, तो आप हायर लेवल के क्वेश्चंस भी नहीं कर पाएंगे। चलिए, question is order of this differential equation. तो आपके सामने एक differential equation है जिसमें दो डिफरेंशियल कोएफिशिएंट है। आप देखिए कि तीन बार डिफरेंशिएशन करने से ये differential equation मिला होगा। That's why order of differential equation is three. अगर डिग्री पूछा होता तो, तो d three y by d x three का डिग्री है one, that's why degree of this differential equation is one. Next, इसमें आपको डिग्री पूछा है तो सबसे पहले अगर मैं ऑर्डर की बात करूं तो ऑर्डर तो क्लियरली विजिबल है कि आपके पास इसका ऑर्डर है टू, लेकिन हमें पूछा है डिग्री, तो डिग्री क्या आप बता सकते हैं इसका डिग्री क्या है? तो आमतौर पे अगर आप ऐसा गेस करें कि d two y by d x two ये हाईएस्ट ऑर्डर का डिफरेंशियल कोएफिशिएंट है, उसका डिग्री वन है और आप वन टिक करके आ जाएंगे तो आपका आंसर गलत हो जाएगा। ध्यान रखना है किसी भी differential equation का ऑर्डर एंड डिग्री फाइंड करने से पहले, और खास करके डिग्री, क्योंकि ऑर्डर पे तो कोई चेंज नहीं होता है। जब भी आप डिग्री फाइंड करें तो इक्वेशन को पहले सिंपलेस्ट फॉर्म में लाना जरूरी है, उसमें square root cube root remove करना जरूरी है। तो राइट हैंड साइड में आप देखेंगे तो क्यूब रूट वाला टर्म है, ये रिमूव करना पड़ेगा, इसके लिए दोनों साइड क्यूब करेंगे तो d two y by d x two का क्यूब हो जाएगा लेफ्ट हैंड साइड में, राइट हैंड साइड में क्यूब करेंगे तो cube and cube root remove हो जाएंगे और ऐसा differential equation आपको मिलेगा। और अब आप देख पा रहे होंगे कि ऑर्डर तो अभी भी टू है बट डिग्री इसका थ्री है और वही इसका आंसर भी है।
चलिए नेक्स्ट में आपको बोल पूछा है डिग्री, तो सबसे पहले अगर ऑर्डर की बात करें तो ये इक्वेशन एक बार डिफरेंशिएशन करने से आया होगा, मतलब कि इसका ऑर्डर वन है। डिग्री की बात करें तो ये देखो डिफरेंशियल कोएफिशिएंट है वो लॉग के अंदर है, मतलब इसका डिग्री अनडिफाइंड या नॉट डिफाइंड होगा, ये ध्यान रखना बहुत जरूरी है। इसके साथ साथ एक और चीज मैं आपको बता दूं कि अगर मान लीजिए आपके पास जो Differential Equation है वो ऐसा होता, log dy by dx equal to y plus one, और इसका अगर आपको पूछा होता डिग्री तो सोचिए क्या होता। ये भी जो डिफरेंशियल कोएफिशिएंट है वो लॉग के अंदर है, और अगर ऐसा सोच के आपने इसका डिग्री नॉट डिफाइंड बोल दिया तो गलत हो जाएगा। रीजन ये है कि यहाँ पे आप जो dy by dx है इसको लॉग से रिमूव करवा सकते हैं। लॉग को अगर राइट हैंड साइड में ले जाएंगे तो e raise to y plus one. ऊपर जो Differential Equation दिख रहा है वो कुछ ऐसा है, और इस Differential Equation का डिग्री जो है वो होगा वन, नॉट डिफाइंड नहीं होगा। सिमिलरली यहाँ पे देखें अगर, तो ये लॉग को अगर सामने ले जाना है तो पहले तो x को इधर लेना पड़ेगा, तो जो Differential Equation है वो dy by dx minus x equal to log dy by dx बनेगा। अब अगर लॉग को सामने भी ले जाते हैं तो क्या होगा, ये वाला dy by dx है वो एक्सपोनेंशियल के पावर में आ जाएगा। इसका मतलब अगर आप dy by dx को लॉग से रिमूव करवाने की ट्राई करते हैं तो वो एक्सपोनेंट में चला जाएगा, e की पावर में चला जाएगा, तब भी डिग्री नॉट डिफाइन ही रहेगा। बहुत इंपॉर्टेंट चीज, gujcet में एक बार ऐसा क्वेश्चन आ चुका है, इसको ध्यान से देखिए। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अगेन आपको डिग्री पूछा है तो पहले अगर ऑर्डर पूछा होता तो वो तो हम लिख देते टू। अब बात अगर डिग्री की है तो आप देख पा रहे हैं कि डिफरेंशियल कोएफिशिएंट जो है वो e की पावर में है और e को सामने ले जाने से भी कोई फायदा होने वाला है नहीं, मतलब इसका डिग्री अनडिफाइंड हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, अगेन आपको डिग्री पूछा है और अगर आप देखें तो यहाँ पे भी जो डिफरेंशियल कोएफिशिएंट है वो कोस के अंदर है, Trigonometric फंक्शन के अंदर है, that's why degree is undefined. And अगर ऑर्डर की बात करें तो ऑर्डर इसका होगा टू। ध्यान रखना, डिग्री चाहे नॉट डिफाइंड भी हो, ऑर्डर कभी भी नॉट डिफाइंड या अनडिफाइंड नहीं होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपको ऑर्डर एंड डिग्री दोनों पूछा है, तो ऑर्डर तो आपको क्लियरली दिख रहा है कि टू है, पहले ऑर्डर है, ये भी रख, रख, ध्यान रखना, तो ये आंसर आ सकता है। बस खत्म हो गई बात। देखो इसमें ऑर्डर थ्री है, इसमें ऑर्डर थ्री है, इसमें ऑर्डर वन है, तो जो मैं स्टार्टिंग में बात कर रहा था कि अनवांटेड कैलकुलेशन की जरूरत नहीं है, बिना कुछ देखे बिना कुछ समझे सीधा क्वेश्चन को सॉल्व करने से पहले आपको देखना है कि कहीं ऐसा तो नहीं है कि सिर्फ ऑप्शन को देख के ही आपको पता चल रहा है कि कौन सा आंसर आएगा। अगर नहीं पता चला तो आपको क्या करना चाहिए, इधर स्क्वायर रूट है और इधर क्यूब रूट है। स्क्वायर रूट को रिमूव करना है तो स्क्वायर करना पड़ेगा, क्यूब रूट को रिमूव करना है तो क्यूब करना पड़ेगा, दोनों को रिमूव करना है एक साथ। तो ये इसका स्क्वायर रूट है और इसका क्यूब रूट है, दोनों को रिमूव करना है तो दोनों साइड पावर सिक्स करना पड़ेगा। तो यहाँ पे हो जाएगा d two y by d x two का पावर थ्री और यहाँ पे हो जाएगा d y by d x का स्क्वायर। और हाईएस्ट डिफरेंशियल कोएफिशिएंट यहाँ पे है तो ऑर्डर तो टू होगा एंड साथ साथ में डिग्री थ्री भी होगा। ऑप्शन वन पहले से हम मार्क कर चुके थे। Now degree of homogeneous function, अब देखिए ये नॉर्मल डिग्री की बात नहीं कर रहे हैं, Differential Equation के डिग्री की बात नहीं हो रही है, it is degree of homogeneous function. तो यहाँ पे ध्यान रखना, फिर ऐसा मत सोचना कि यहाँ पे तो Differential Equation ही दिया नहीं है और डिग्री कैसे पूछ रहे हैं। ये एक अलग टॉपिक है, आगे जाके Differential Equation हम स्टडी कर, sorry homogeneous differential equation study करेंगे जिसमें इसके बारे में बात करेंगे। लेकिन अभी क्वेश्चन आ गया है तो आप समझिए प्रोसेस कि फंक्शन में आप x को लेमड़ा x से एंड y को लेमड़ा y से रिप्लेस करना होता है जब भी होमोजीनियस फंक्शन का डिग्री फाइंड करना होता है तब। तो ये four lambda cube x cube plus three lambda square x square into lambda square y square plus five into lambda raise to four and y raise to four. अब आप देखिए कि इसमें से लेमड़ा की पावर थ्री कॉमन आ रहा है, या तो पहले इसको होमोजीनियस में कन्वर्ट करने की ट्राई करते तो भी हो सकता था, लेकिन यहाँ पे अगर लेमड़ा का क्यूब कॉमन आ रहा है तो अंदर क्या बनेगा, four x cube plus three lambda x y, sorry x square y square and plus five lambda y raise to four. देखो अगर किसी भी फंक्शन में x एंड y को lambda x and lambda y से रिप्लेस करने से लेमड़ा पावर n कॉमन आता है और अंदर वापस फंक्शन बन जाता है तो इसको बोलते हैं डिग्री ऑफ होमोजीनियस फंक्शन। लेकिन यहाँ पे ऐसा नहीं हो रहा है तो इस होमोजीनियस फंक्शन का डिग्री नॉट डिफाइन होगा। और अच्छे से आप एक बार समझिए मैं क्या कहना चाहता हूँ।
कि एफ ऑफ एक्स में लेमड़ा एक्स लेमड़ा वाई से रिप्लेस करने से लेमड़ा पावर एन कॉमन आ जाए, एन उसके बाजू में वापस वही फंक्शन बन जाए। एक्स को लेमड़ा एक्स से एन वाई को लेमड़ा वाई से रिप्लेस करने के बाद लेमड़ा पावर एन कॉमन आ जाए और उसके बाजू में वापस जो ओरिजिनल फंक्शन है वो बन जाए, then n is called degree of homogeneous function. Clear? लेकिन इसमें लेमड़ा पावर एन कॉमन तो आया, लेकिन ये जो है ना ये एफ ऑफ एक्स वाई नहीं बन पाया, that's why degree not defined. चलिए आगे बढ़ते हैं। इसका ऑर्डर पूछा है तो ऑर्डर तो आप बता सकते हैं, ये दो बार डिफरेंशिएशन करने से आया, ये तीन बार डिफरेंशिएशन करने से आया, तो ऑर्डर इज थ्री। डिग्री की अगर बात है तो आपको थोड़ा और सिंप्लीफाई करना पड़ेगा, दोनों साइड स्क्वेयरिंग करेंगे तो d two y by d x two plus y, left hand side में स्क्वेयरिंग करेंगे तो स्क्वायर स्क्वायर रूट रिमूव हो जाएगा, राइट हैंड साइड में स्क्वेयरिंग करेंगे तो d three y by d x three का स्क्वायर हो जाएगा, और अगर हमें डिग्री पूछा होता तो आंसर होता टू। अब डिग्री एंड ऑर्डर में कंफ्यूज नहीं होना है, ऑर्डर किसको बोलते हैं, डिग्री किसको बोलते हैं, ये आपको बिल्कुल अच्छे से पता होना चाहिए। नेक्स्ट डिग्री पूछा है तो ऑर्डर तो आप इक्वेशन को देख के ही बता सकते हैं, इसमें आपको सिंप्लीफिकेशन करने की भी जरूरत नहीं होती है। लेकिन डिग्री के लिए आपको Differential Equation को सिंप्लीफाई करना पड़ेगा, स्क्वायर रूट क्यूब रूट को रिमूव करना पड़ेगा, तो लेफ्ट हैंड साइड में क्यूब रूट है तो हमें क्यूब करना पड़ेगा, तो राइट हैंड साइड में d two y by d x two का क्यूब हो जाएगा। डिग्री की जहां तक बात है तो हाईएस्ट डिफरेंशियल कोएफिशिएंट है उसका जो पावर होता है उसको डिग्री बोलते हैं, तो इसका आंसर आएगा वन, थ्री नहीं आएगा। हाईएस्ट डिग्री जो है वो नहीं लेना है। हाईएस्ट डिफरेंशियल कोएफिशिएंट जो है जहां से आपको ऑर्डर मिलता है Differential Equation का, उस टर्म का डिग्री जो होगा it is known as degree of differential equation. चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। इसका डिग्री फाइंड करना है तो सबसे पहले अगर ऑर्डर फाइंड करना होता तो मैं बोल देता ऑर्डर इसका टू है। डिग्री फाइंड करना है तो सिंप्लीफाई करना पड़ेगा, d two y by d x two equal to minus y d two y by d x two का होल स्क्वायर। क्रॉस मल्टीप्लाई करो तो d two y by d x two है और स्क्वायर मल्टीप्लाई होगा तो क्यूब हो जाएगा माइनस वाई। एक ही डिफरेंशियल कोएफिशिएंट है और उसका डिग्री थ्री है, it means degree of this differential equation is three. ध्यान रखना है स्क्वायर रूट क्यूब रूट है तो रिमूव करना है, डिनोमिनेटर में कुछ है तो क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करना है। पहले Differential Equation को सिंपलेस्ट फॉर्म में लाना है, उसके बाद ही ऑर्डर एंड डिग्री डिसाइड करना है, स्पेशली डिग्री। ऑर्डर तो आपको देख के ही पता चलेगा।
चलिए आगे बात करते हैं order of this differential equation. Order तो सीधा देख के ही पता चल जाएगा, जितनी मैक्सिमम टाइम डिफरेंशिएशन हुआ होगा वहां से आपको ऑर्डर मिलेगा। अगर डिग्री पूछा होता तो, तो आप वन आंसर देते, और अगर क्वेश्चन ऐसा होता find order and degree of differential equation y double dash plus y y dash square equal to two, तो भी आप समझते हैं कि d two y by d x two की जगह पे वाई डबल डैश लिखा है, d y by d x को हम वाई डैश भी बोलते हैं, मतलब सेम differential Equation है, वही ऑर्डर एंड वही डिग्री होगा। Next degree of differential equation, तो differential Equation का ऑर्डर की अगर बात करें तो वो है टू, एंड डिग्री की बात करें तो उसका पावर है two, so degree is also two. Next again आपको डिग्री पूछा है तो पहले अगर ऑर्डर पूछा होता तो, तो आप आंसर देते टू। डिग्री के लिए क्या है कि डिफरेंशियल कोएफिशिएंट लॉग के अंदर है तो इसका डिग्री अनडिफाइंड होगा। डिग्री, इसकी डिग्री की बात करें तो पहले ऑर्डर अगर पूछा होता तो इसका ऑर्डर हो जाता टू, लेकिन डिग्री की बात करें तो वो ई के पावर में है इसलिए नॉट डिफाइंड हो जाएगा। आगे degree of differential equation, again trigonometric function के अंदर डिफरेंशियल कोएफिशिएंट है और उसको रिमूव भी किया नहीं जा सकता है, इसलिए इसका डिग्री नॉट डिफाइन होगा। अगर ऑर्डर पूछा होता तो हम आंसर टू लिखते। चलिए इस बार ऑर्डर एंड डिग्री दोनों पूछा है और ये क्वेश्चन शायद दूसरी बार आया है, दोनों साइड पावर सिक्स करना पड़ेगा तो वाई डबल डैश का पावर टू हो जाएगा, वाई ट्रिपल डैश का पावर थ्री हो जाएगा, तो ऑर्डर भी थ्री एंड डिग्री भी थ्री आएगा। पहले सिंप्लीफाई करना बहुत जरूरी है before deciding order and degree of differential equation. Again ये क्वेश्चन भी दूसरी बार आया है, लेकिन इस बार आपको थोड़ा और अच्छे से समझ में आएगा कि कोई भी होमोजीनियस फंक्शन का डिग्री कैसे फाइंड करते हैं। मैंने आपको बोला फंक्शन में x एंड y को लेमड़ा x लेमड़ा y से रिप्लेस करो, तो ध्यान से देखना lambda x raise to four plus lambda x into lambda y का क्यूब प्लस लेमड़ा x का cube into lambda y plus lambda y raise to four. सारे टर्म्स अगर आप देखेंगे तो सब में से लेमड़ा पावर फोर कॉमन है, बाकी जो बचेगा वो होगा x raise to four plus x into y cube plus x cube into y plus y raise to four. और इसको देखेंगे तो ये lambda raise to four into f of x y वापस आ चुका है, तो लेमड़ा की पावर जो है it is called degree of homogeneous function. Homogeneous function किसको बोलते हैं? जिसमें x एंड y होते हैं और उसमें से ऐसे x एंड y को लेमड़ा x लेमड़ा y से रिप्लेस करने पे लेमड़ा पावर n कॉमन आना चाहिए। क्लियर? चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे।
For the differential equation find order and degree. तो अगेन इसको पहले सिंप्लीफाई करना पड़ेगा, तो एक टर्म को इधर ले लेते हैं, x dy by d x equal to three times square root of one plus d y by d x का ऑल स्क्वायर। अब जब तक स्क्वायर रूट है तब तक ऑर्डर डिग्री डिफाइन नहीं कर सकते। ऑर्डर तो वैसे भी आपको पहले से पता है कि ऑर्डर तो वन है, तो ये आंसर नहीं आ सकता और आंसर ये भी नहीं आ सकता। अब डिग्री डिसाइड करने के लिए दोनों साइड स्क्वायरिंग करना पड़ेगा, तो y minus x d y by d x का square equal to nine times one plus d y by d x और स्क्वायर। अब अगर देखेंगे तो यहाँ से d जब ओपन करेंगे a माइनस बी का होल स्क्वायर, तो dy by D x के ऊपर डिग्री टू आएगा। यहाँ पे भी dy by D x के ऊपर डिग्री टू है, सो हाईएस्ट डिग्री टू है। इसका मतलब ऑर्डर तो पहले से पता था वन था, लेकिन इसका डिग्री हो गया टू। चलिए order of this differential equation, तो ऑर्डर तो आपको यहाँ से क्लियरली दिख रहा है कि दो बार डिफरेंशिएशन करने से ये इक्वेशन आया होगा, इसका मतलब इसका ऑर्डर टू है। लेकिन अगर डिग्री पूछा होता तो हमारा आंसर होता नॉट डिफाइंड, क्योंकि ट्रिगोनोमेट्रिक फंक्शन के अंदर डिफरेंशियल कोएफिशिएंट आ चुका है। चलिए ऑर्डर पूछा है इसका, तो इसको और थोड़ा सिंप्लीफाई करेंगे। One minus x square d y equal to minus square root of one minus y square d x, d y by d x को सब्जेक्ट बनाएंगे तो minus one minus y square one minus x square. ये एक differential equation है और इसका ऑर्डर अगर आपको पूछा है तो किसी भी इक्वेशन को एक बार डिफरेंशिएट करने से ये differential equation आया होगा, that's why order is one. अगर डिग्री पूछा होता तो भी होता वन, क्योंकि डिफरेंशियल कोएफिशिएंट का पावर है वन। चलिए degree of this is undefined because, चलिए अब आपको बोला है कि एक differential equation है, आपको ये भी बोल दिया है कि इसका जो डिग्री है ना वो नॉट डिफाइंड है, क्यों ऐसा होता है वो बताइए। तो d y by d x is not a polynomial, yes ये dy by D x में एक पॉलिनोमियल नहीं है, इसलिए x में तो पॉलिनोमियल वैसे भी नहीं है, dy by D x तो पॉलिनोमियल अगर होता तब तो इसका डिग्री नॉट डिफाइंड नहीं होता, and y is not a polynomial. In short की dy by D x वाले जो टर्म्स है वो उसकी जगह पे x पुट करने से एक पॉलिनोमियल बनना चाहिए, लेकिन यहाँ पे नहीं बन रहा है, दैट्स वाई इट इज, मतलब degree of the differential equation is not defined, ये इसके पीछे का रीजन है।
अगेन आपको पूछा है ऑर्डर एंड डिग्री, अगर आप गलती से भी इसका नॉट डिफाइन बोल देंगे डिग्री तो प्रॉब्लम हो जाएगा। आपको क्या करना है, दोनों साइड लॉग ले लेना है। तो लॉग x के पावर में dy by D x है, इस साइड में लॉग y है। फिर लॉग का पावर प्रॉपर्टी के हिसाब से आगे आएगा dy by d x into log x equal to log y। तो ये एक सिंपल Differential Equation है जिसका ऑर्डर जो है ना वो वन है एंड जिसका डिग्री भी वन है। तो ऑर्डर एंड डिग्री इसमें कुछ गड़बड़ है, वन एंड वन होना चाहिए था। तो इस तरीके से आपका आंसर आएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। Next order and degree again पूछा है तो अगेन इधर स्क्वायर रूट पहले रिमूव करना पड़ेगा, दोनों साइड स्क्वायर करेंगे तो d two y by d x two का क्यूब का स्क्वायर करेंगे तो सिक्स हो जाएगा और यहाँ से स्क्वायर रूट रिमूव हो जाएगा। ऑर्डर तो आपको पता है यहीं से मिलने वाला है, तो ऑर्डर टू है तो ये दो आंसर तो कभी नहीं आ सकते, और डिग्री इसका सिक्स है तो ऑप्शन ए आएगा। Which of the following differential equation has a order two three, कौन सा Differential Equation है जिसका ऑर्डर थ्री है? तो देखिए ये वाई वन का मतलब क्या होता है, वाई डैश, वाई डैश का मतलब होता है d y by d x, तो इसका ऑर्डर तो है वन। वाई टू का मतलब आप समझ गए, वाई डबल डैश या d two y by d x two, इसका ऑर्डर है टू और इसका ऑर्डर भी है टू, तो बाकी बचा यही, इसका ऑर्डर है three. So option C is the correct answer. चलिए तो Formation of Differential Equation, इस चैप्टर का फर्स्ट सेगमेंट। अभी तक तो जो बहुत ही बेसिक बातें हमने की है कि Differential Equation किसको बोलते हैं, उसका ऑर्डर एंड डिग्री क्या होता है। चैप्टर स्टार्ट होता है यहाँ से, ये फर्स्ट सेगमेंट है चैप्टर का, और सेकंड जो है वो इससे भी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, लेकिन बहुत जल्दी से फॉर्मेशन के बारे में बात कर लेते हैं। Formation of Differential Equation मतलब कि आपको एक इक्वेशन दिया होगा, आपको Differential Equation बनाना होगा, फाइंड करना होगा। तो ध्यान रखना है कि किसी भी इक्वेशन से Differential Equation में जाना है तो आपको डिफरेंशिएट करना होगा, डिफरेंशिएट करने से आपको Differential Equation मिलेगा। यहाँ पे एक क्वेश्चन आएगा कि कितनी बार डिफरेंशिएशन करना है। To find differential equation we have to differentiate given equation. कितनी बार डिफरेंशिएशन करना है? How many times we have to differentiate. तो इस क्वेश्चन का आंसर है number of arbitrary constant present in the equation. जो गिवन इक्वेशन है जिसका Differential Equation आपको फाइंड करना है, उस इक्वेशन में जितने आर्बिट्ररी कांस्टेंट है ना उतनी बार डिफरेंशिएशन करना है, जितना आपकी मर्जी में आए उतनी बार नहीं कर सकते हैं। अब ये आर्बिट्ररी कांस्टेंट क्या होता है इस पे अभी हम बात करेंगे। एक और बहुत इंपॉर्टेंट चीज जो आपको नोट करके रखनी है वरना यहाँ पे गलती हो सकती है, Differential Equation should be free from arbitrary constants. तो कुल मिला के बात इतनी है कि अगर किसी भी इक्वेशन का Differential Equation आपको फाइंड करना है तो आपको डिफरेंशिएशन करना है। दूसरी चीज, कितनी बार डिफरेंशिएशन करना है, जितने आर्बिट्ररी कांस्टेंट प्रेजेंट होंगे इक्वेशन में उतनी बार डिफरेंशिएशन करना है। तीसरी चीज क्या ध्यान रखना है, जो आपको Differential Equation मिलता है उसमें एक भी आर्बिट्ररी कांस्टेंट प्रेजेंट नहीं होना चाहिए। क्लियर? एक और छोटी सी चीज जो मैं यहाँ पे डिस्कस करना चाहता हूँ वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि अच्छा चलो वो जब सॉल्यूशन करेंगे तभी कर लेंगे। स्टार्ट करते हैं Differential Equation का फॉर्मेशन। किसी भी इक्वेशन का Differential Equation कैसे बना सकते हैं, तो यहाँ पे आपको पूछा है कि a non-vertical line having slope m and y intercept c। अब थोड़ा सा आपको इलेवेंथ क्लास का नॉलेज भी होना चाहिए। इलेवेंथ क्लास स्ट्रेट लाइन में एक इक्वेशन ऑफ लाइन आता था जिसका slope m and y intercept c है ना, तो इक्वेशन ऑफ लाइन होता है y equal to m x plus c, जिसको आप स्लोप इंटरसेप्ट फॉर्म बोलते होंगे। तो अभी आपको बोला है इस टाइप की जो लाइन है ना उसका Differential Equation फाइंड करना है, और यहाँ पे बोला है m and c are arbitrary constant. तो आर्बिट्ररी कांस्टेंट जो है ना वो कांस्टेंट भी नहीं है और वेरिएबल भी नहीं है, इन दोनों के बीच की बात है।
एक्स वाई जेड ये सभी वेरिएबल है जिसकी वैल्यू कुछ भी हो सकती है। One two three four five ये सब कांस्टेंट है जिसकी वैल्यू फिक्स होती है। इन दोनों के बीच में जो आता है उसको बोलते हैं आर्बिट्ररी कांस्टेंट। जैसे कि y equal to m x plus c, particular एक लाइन की अगर बात करें ना तो उसमें m and c की वैल्यू सेम होगी, लेकिन डिफरेंट लाइंस की बात करेंगे तो m c की वैल्यू चेंज होती जाएगी। तो एट ए सेम टाइम उसको आप कांस्टेंट भी कंसीडर कर सकते हैं और वो वेरिएबल भी है। That's why it is known as arbitrary constant. अब आपको Differential Equation फाइंड करना है तो आपको पता होना चाहिए फर्स्ट थिंग इसका डिफरेंशिएशन करना पड़ेगा। सेकेंड थिंग कितनी बार डिफरेंशिएशन करना है, जितने आर्बिट्ररी कांस्टेंट इक्वेशन में प्रेजेंट है उतनी बार। तो यहाँ पे m एंड c दो आर्बिट्ररी कांस्टेंट है तो दो बार डिफरेंशिएशन करेंगे। फर्स्ट टाइम डिफरेंशिएशन करेंगे तो dy by d x equal to m constant है, x का डेरिवेटिव वन होगा, c कांस्टेंट है उसका डेरिवेटिव जीरो। दो आर्बिट्ररी कांस्टेंट है तो एक और बार डिफरेंशिएशन करेंगे, y का differentiation dy by d x होता है, dy by d x का differentiation d two y by d x two होता है और m कांस्टेंट है उसका डेरिवेटिव जीरो हो जाएगा। और ये Differential Equation हमारे पास आ चुका है। ध्यान रखना है कि कहीं इसमें आर्बिट्ररी कांस्टेंट तो नहीं रह गए हैं, नहीं तो वो आपका फाइनल आंसर है। तो आपके माइंड में एक क्वेश्चन आ सकता है कि ऐसे तो जितने आर्बिट्ररी कांस्टेंट है उतनी बार डिफरेंशिएशन करेंगे तो तो फिर आर्बिट्ररी कांस्टेंट तो हर बार निकल ही जाएँगे। नहीं, ऐसा नहीं है। देखिए आगे कुछ और क्वेश्चन करते हैं तो आपको और आइडिया मिलेगा। Find the differential equation of the family of the line where a is arbitrary constant. देखिए यहाँ पे a आर्बिट्ररी कांस्टेंट है तो आप कितनी बार डिफरेंशिएशन करेंगे, सिर्फ एक बार। ध्यान रखना है कि यहाँ पे a है, यहाँ पे a स्क्वायर है, इसका मतलब ये नहीं है कि दो अलग अलग आर्बिट्ररी कांस्टेंट है। अगर कोई इक्वेशन में x square plus x, a x square plus b x plus c है तो उसमें वेरिएबल तो क्वाड्रेटिक में सिर्फ एक ही हम कंसीडर करते हैं x, ठीक है। तो यहाँ पे भी दो जगह पे a है बट आर्बिट्ररी कांस्टेंट तो एक ही है विच इज a। तो आपको इस इक्वेशन को सिर्फ एक बार डिफरेंशिएशन करने का चांस मिलेगा। तो इक्वेशन, Differential Equation आपको मिलेगा dy by d x equal to a constant x का one, a square constant, derivative zero. तो Differential Equation आपको मिल चुका है dy by d x equal to a, लेकिन ये नहीं चलेगा। क्यों नहीं चलेगा? क्योंकि differential equation should be free from arbitrary constant. तो क्या करें, तो आप क्या करें, ये ए की जो वैल्यू हमें मिली है ना उसको वापस इक्वेशन में रख दो। तो y इक्वल टू ए मतलब dy by d x into x plus a square मतलब dy by d x का ऑल स्क्वायर। अब देखो ये भी एक इक्वेशन है जिसमें डिफरेंशियल कोएफिशिएंट है तो इसको Differential Equation बोल सकते हैं। ये यहीं से इसकी हेल्प लेके हमने निकाला है तो ये इसी लाइन फैमिली ऑफ लाइन का Differential Equation है। एंड एक आर्बिट्ररी कांस्टेंट था तो इस Differential Equation का ऑर्डर भी एक है। And last thing, it is free from arbitrary constant, that's why ये हमारा आंसर है। चलिए आगे बढ़ते हैं next question. The differential equation of rectangular hyperbola, जिसमें ए आर्बिट्ररी कांस्टेंट है, तो एक बार इसको डिफरेंशिएट करेंगे ध्यान से। एक्स स्क्वायर का डेरिवेटिव टू एक्स होता है, वाई स्क्वायर का डेरिवेटिव टू वाई होता है, ए कांस्टेंट है उसका जीरो होगा। उम्मीद करता हूं कि इंटीग्रेशन की बहुत लंबी जर्नी के दौरान indefinite, definite, application and differential equation चार चैप्टर आपने सीखे हैं, लेकिन अब तक आप डिफरेंशिएशन नहीं भूले होंगे, क्योंकि वाई स्क्वायर में पहले तो पावर का डेरिवेटिव होता है तो टू वाई, फिर y का डेरिवेटिव होता है d y by d x, because we are differentiating with respect to x. तो और इसको थोड़ा सिंप्लीफाई करें तो two y d y by d x equal to two x होगा, टू टू कट हो सकता है, d y by d x equal to x by y होगा। लेफ्ट हैंड साइड में लेना है तो minus x by y equal to zero, option D is the right answer. चलिए अब आपको फैमिली ऑफ लाइंस का अगेन एक इक्वेशन दिया है और बोला है कि इसमें a and b are arbitrary constant, तो c जो है ना वो आर्बिट्ररी कांस्टेंट नहीं है, याद रखना। वैसे c is definitely arbitrary constant, मतलब क्वेश्चन में ही हमें बोला है कि सिर्फ दो ही आर्बिट्ररी कांस्टेंट है a and b, तो हम क्या करें? और अगर ऐसा है तो फिर आपको पता होना चाहिए कि अगर a and b arbitrary constant है तो Differential Equation जो होगा उसका ऑर्डर टू होगा डेफिनेटली, और इसका आंसर जो हमारे पास चार ऑप्शन है उसमें सिर्फ एक ही Differential Equation ऐसा है जिसका ऑर्डर टू है, तो वही आंसर होना चाहिए। चलिए एक बार चेक करके देखते हैं। तो डिफरेंशिएट करो तो a कांस्टेंट x का one plus b constant y का derivative d y by d x, c constant है उसका डेरिवेटिव हो जाएगा जीरो, तो इक्वल टू जीरो। अब क्या करें, तो कुछ नहीं कर सकते, यही Differential Equation है। नहीं नहीं, एक और बार हमारे पास चांस है क्योंकि दो आर्बिट्ररी कांस्टेंट थे। So b d y by d x equal to minus a. अभी डिफरेंशिएट करेंगे तो ये b यहाँ पे रह जाएगा, इसलिए मैं क्या करता हूँ d y by d x equal to minus a by b. अब इसको एक बार फिर से डिफरेंशिएट करो तो d two y by d x two, a b constant है उसका डेरिवेटिव जीरो, और इस तरीके से ऑप्शन बी हमारा आंसर होगा। आपने देखा कि सोल्व करने से पहले ही मैंने आंसर बता दिया था। तो इस तरीके से जब भी आप किसी भी mcq को अटेम्प्ट करें तो आप अवेयर रहने चाहिए, सिर्फ सॉल्यूशन के पीछे आंख बंद करके भागने से कुछ नहीं होगा। हमें देखना पड़ेगा कि क्या रियल में सॉल्यूशन की जरूरत है या सिर्फ ऑप्शन देख के, या थोड़ा सा सोल्व करने के बाद ऑप्शन देख के हमें आंसर पता चल सकता है। क्लियर? चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे।
Differential equation representing family of curves y equal to a cos x plus c, a and c are arbitrary constant. इसका Differential Equation फाइंड करना है तो हम क्या करेंगे, डिफरेंशिएट करो। Dy by dx equal to a constant है, cos का minus sine x plus c होता है डिफरेंशिएशन। हमारे पास दो आर्बिट्ररी कांस्टेंट है, हम दो बार डिफरेंशिएट कर सकते हैं और दोनों आर्बिट्ररी कांस्टेंट रिमूव हो जाने चाहिए। हमने एक बार डिफरेंशिएशन किया है, अभी तक एक भी आर्बिट्ररी कांस्टेंट रिमूव नहीं हुआ है। एक बार फिर से करके देखते हैं, अदरवाइज फिर कुछ और सोचेंगे। तो ये d two y by d x two हो जाएगा, ये माइनस ए साइन का derivative cos x plus c होता है। तो अभी भी आप देख पा रहे होंगे कि हमारे पास दोनों आर्बिट्ररी कांस्टेंट प्रेजेंट है। दो आर्बिट्ररी कांस्टेंट थे, हमने दो बार इंटीग्रेट सॉरी डिफरेंशिएशन कर दिया है, फिर भी दोनों आर्बिट्ररी कांस्टेंट है। मैंने आपको बताया था कि Differential Equation में एक भी आर्बिट्ररी कांस्टेंट होना नहीं चाहिए। तो क्या करें, तो थोड़ा सा देखना है। देखो a cos x plus c, a cos x plus c इसकी वैल्यू है y, तो हम वो वैल्यू पुट कर सकते हैं। D two y by d x two equal to minus के बाद जो कुछ भी है वो y है, और y इधर आके प्लस y हो जाएगा और यही आंसर होगा। नेक्स्ट, अब एक बहुत बड़ा Differential Equation दिया है और उसका सॉरी एक सॉल्यूशन दिया है, उसका Differential Equation भी दे दिया है और कुछ मिसिंग टर्म्स है वो हमें फाइंड करने हैं। तो जल्दी से y equal to a cos log x plus b sin log x, ये एक इक्वेशन है जिसमें a एंड b दो आर्बिट्ररी कांस्टेंट है, तो हम दो बार इसको डिफरेंशिएट करेंगे। Y dash minus a sin log x, ये तो पहले a कांस्टेंट था, पहले cos का किया, अब log का भी करना पड़ेगा, one by x plus b sin x का होता है cos x and log x का ओ, ओ, ओ sin log x का होता है cos log x and log x का डिफरेंशिएशन होगा वन बाई एक्स। अब अगर आप चाहें तो क्या कर सकते हैं, x को लेफ्ट हैंड साइड में एलसीएम लेके मल्टीप्लाई कर सकते हैं, तो ये हो जाएगा x y dash equal to minus a sine log x and plus b cos log x. एक बार फिर से डिफ्रेंशिएट करिए, ध्यान रखना है लेफ्ट हैंड साइड में प्रोडक्ट रूल लगाना पड़ेगा। X y double dash plus y dash x का derivative one minus a sine का cos log x and log x का one by x, b cos का होगा minus sine log x, log x का again one by x. X को लेफ्ट हैंड साइड में मल्टीप्लाई कर दो तो x square y double dash plus x y dash.
equal to x अब लेफ्ट हैंड साइड में आ चुका है, बाकी जो कुछ भी है minus a cos minus b sine वो है माइनस वाई। और अब इक्वेशन को आप देखें तो क्वेश्चन में हमें x square y double dash सिर्फ इतना दिया है, अच्छा plus x y dash plus y equal to zero, जिसमें ये वाली टर्म मिसिंग थी, तो एक्स वाई डैश या एक्स वाई वन या फिर एक्स वाई डैश या फिर इसको x d y by d x भी बोल सकते हैं और यही हमारा आंसर होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अगेन आपको एक सॉल्यूशन या एक इक्वेशन दिया है और आपको Differential Equation फाइंड करना है, तो आप देख पा रहे होंगे कि ए एंड बी दो आर्बिट्ररी कांस्टेंट है, तो दो बार हम डिफरेंशिएशन करेंगे। दो बार डिफरेंशिएशन करेंगे तो ध्यान से देखो, साइन टेन एक्स का आप कोस टेन एक्स करेंगे, फिर टेन से मल्टीप्लाई करेंगे, दूसरी बार करेंगे तो वापस टेन से मल्टीप्लाई करेंगे, तो जो भी Differential Equation आएगा उसमें डेफिनेटली हंड्रेड तो आने वाला ही है। और इस तरीके से कुछ भी किए बगैर सिर्फ पांच सेकेंड में आप आंसर तक पहुंच सकते हैं, अगर आप थोड़ा सा क्रिटिकल सोचे तो। क्लियर? चलिए तो सोल्व करने की ट्राई करते हैं। दो आर्बिट्ररी कांस्टेंट है, फर्स्ट टाइम डिफरेंशिएट करेंगे तो minus a sine ten x and tan x का होगा ten plus b cos ten x and again tan x का डेरिवेटिव होगा टेन। दूसरी बार डिफरेंशिएट करें तो minus a cos ten x and again tan x का डेरिवेटिव टेन होगा, टेन टेन हंड्रेड हो जाएगा। एंड यहाँ पे कॉस का minus sine tan x and again tan x का टेन, तो टेन टेन हंड्रेड। और अब आप देखेंगे तो hundred and minus hundred common निकालने के बाद जो कुछ भी है वो है y। और जैसा कि मैं बोल रहा था option A is the correct answer. चलिए यहाँ पे भी आपको एक इक्वेशन दिया है, आपको इक्वेशन Differential Equation फाइंड करना है। बोला गया है कि ए आर्बिट्ररी कांस्टेंट है, एक आर्बिट्ररी कांस्टेंट है तो सिर्फ एक बार डिफरेंशिएशन आपको करना है। आपने डिफरेंशिएशन किया y का y dash, a as it is, x cube का थ्री एक्स स्क्वायर। फिर फंस गए कि भाई एक ही आर्बिट्ररी कांस्टेंट था, एक बार ही डेरिवेटिव करने का चांस था, हमने एक बार डेरिवेटिव कर दिया है, Differential Equation मिल चुका है, लेकिन उसमें से आर्बिट्ररी कांस्टेंट रिमूव नहीं हुआ है, तो क्या करें? तो आपके पास दो यहाँ पे सिचुएशन हो सकती है। एक तो आप क्या सोच सकते हैं कि y dash equal to a और थ्री की भी जरूरत नहीं है, वहां पे एक्स स्क्वायर है। अगर आप इसको x से मल्टीप्लाई डिवाइड कर लेते हैं तो क्या होगा, y इक्वल टू थ्री के बाजू में a x cube divide by x आ जाएगा। और ऐसा करने से अब आपको समझ में आ गया होगा कि वहां पे हम y रख सकते हैं। सो थ्री वाई बाई एक्स ऐसा कहीं पे ओ माय गॉड दिख तो नहीं रहा है।
तो x d y by d x equal to three y, hmm, three y यहाँ पे तो है बट यहाँ पे एक्स स्क्वायर है, एक्स स्क्वायर तो नहीं आना चाहिए। आई थिंक ऑप्शंस में कुछ गड़बड़ है। एक दूसरी बार हम दूसरे मेथड से ट्राई करके देखते हैं। तो हमारे पास है d y by d x equal to a into three x square. A अभी भी नहीं निकला है तो हम क्या करेंगे, ए की जो वैल्यू है वो यहाँ से प्लेस कर देंगे। तो ए हमारे पास है y बाई एक्स क्यूब, तो ए की वैल्यू पुट करो, d y by d x equal to a बोले तो y बाई एक्स क्यूब और यहाँ पे है थ्री एक्स स्क्वायर। तो फाइनली क्या होगा, x cube and x square cut होके इधर एक्स आ जाएगा और यहाँ पे रहेगा थ्री वाई। तो अगेन आप देख रहे हैं कि दोनों आंसर मैच कर रहे हैं, इसका मतलब हमारा आंसर करेक्ट है। या तो आपको इधर थ्री वाई करना पड़ेगा या फिर यहाँ से स्क्वायर को हटाना पड़ेगा। बाकी के दो ऑप्शंस जो थे वो बिल्कुल रॉन्ग ही थे। क्लियर? तो इस क्वेश्चन में एक भी ऑप्शन करेक्ट नहीं है, कुछ प्रिंटिंग मिस्टेक है। आंसर हमारा जो Differential Equation है वो ऐसा आना चाहिए। क्लियर? चलिए आगे बढ़ते हैं और अगेन Differential Equation फाइंड करना है। ए एंड बी दो आर्बिट्ररी कांस्टेंट है, दो बार डिफरेंशिएशन करेंगे। फर्स्ट टाइम करेंगे वाई वन, तो ए कांस्टेंट है, e raise to two x का derivative e raise to two x होता है, टू एक्स का डेरिवेटिव होता है टू। और similarly b into e raise to minus x का तो माइनस एक्स होता है, बट माइनस एक्स का माइनस वन भी होगा। एक बार फिर से इसको डिफ्रेंशिएट करें तो y two equal to two two four e a e raise to two x minus minus plus b e raise to minus x ऐसा आ जाएगा। और इस बार आप देख रहे हैं कि दो बार डेरिवेटिव करने का चांस था जो खत्म हो चुका है एंड एक भी आर्बिट्ररी कांस्टेंट अब तक रिमूव नहीं हुआ है। तो ऑप्शंस अवेलेबल है अगर, तो आपके पास एक ऑप्शन तो ये है कि चारों में वाई वन वाई टू की वैल्यू पुट करके देखो किसमें आंसर जीरो आ रहा है। और दूसरा ऑप्शन, अगर ऑप्शन नहीं होते सीधा आपको Differential Equation तक ही पहुंचना है तो आपको क्या करना पड़ेगा, ऐसा करने से काम चलेगा नहीं। तो धीरे धीरे करेंगे। सबसे पहले तो e raise to minus x से सबको डिवाइड करो, तो y by e raise to minus x equal to a into e raise to two x divide by e raise to minus x plus b into e raise to minus x को तो जब e raise to minus x से डिवाइड करेंगे तो वन हो जाएगा। तो अब जो इक्वेशन है वो ऐसा बना है y into e raise to x a into e raise to three x plus b. अब फर्स्ट टाइम डिफ्रेंशिएट करेंगे ना तो क्या होगा, ये जो आर्बिट्ररी कांस्टेंट है ये निकल जाएगा, लेकिन यहाँ पे प्रोडक्ट रूल लगाना है, ये भी ध्यान रखना। Y as it is, e का e, e पावर x का derivative e power x, e power x as it is, y का डेरिवेटिव वाई वन।
three a e raise to three x plus zero. एक बार डेरिवेटिव करने से एक आर्बिट्ररी कांस्टेंट रिमूव हो चुका है। दूसरी बार अगर आपको करना है तो इस बार थ्री ए को अलग करना पड़ेगा, तो इस बार दोनों side e raise to three x से आप डिवाइड करिए। ऐसा करने से राइट हैंड साइड में थ्री ए आ जाएगा और लेफ्ट हैंड साइड में e raise to x common निकाले तो e raise to minus two x into y plus y one ऐसा आ जाएगा। अब दूसरी बार डिफ्रेंशिएट करेंगे तो दूसरा आर्बिट्ररी कांस्टेंट भी निकल जाएगा और e raise to minus two x as it is, y का वाई वन, वाई वन का derivative y two plus y plus y one and e raise to minus two x का e raise to minus two x and minus two का डेरिवेटिव माइनस टू एक्स का minus two equal to zero. तो फाइनली थोड़ा और सिंप्लीफिकेशन करना पड़ेगा, e raise to minus two x y one plus y two plus y plus y one and इसको सामने ले जाएंगे राइट हैंड साइड में, तो ये वाली जो टर्म है वो पॉजिटिव हो जाएगी सेकेंड टर्म, और हमारे पास होगा two and e raise to minus two x. तो ये e raise to minus two x cut हो जाएगा और y one plus y two minus two y minus two y one equal to zero हो जाएगा। और फाइनली आपका answer y two minus y one minus two y equal to zero होगा। तो माइनस टू वाई सब जगह पे दिख रहा है, माइनस वाई वन सिर्फ एक जगह पे दिख रहा है, ऑप्शन बी। तो ये हमारा करेक्ट ऑप्शन होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। The slope of the, sorry थोड़ा आपको क्वेश्चन देखने में प्रॉब्लम हो रहा होगा। Slope of the curve at the point not passing through the origin is in the ratio of x and y, then coordinate, then the xy coordinates it's represent. तो एक ऐसा कर्व है जिसका स्लोप ऑफ टेंजेंट मतलब कि dy by dx, याद रखना स्लोप ऑफ टेंजेंट का मतलब होता है dy by dx। ये कितना है, ये x एंड y के रेशियो जितना है। तो ये किस कर्व को रिप्रेजेंट करते होंगे? तो एक्चुअली ये गलत सेगमेंट में क्वेश्चन आ चुका है। ये अगर आपको जानना है कि ये Differential Equation किसका है तो इसको सोल्व करना पड़ेगा, इसके लिए आपको इंटीग्रेट करना पड़ेगा। इसके लिए तीन मेथड है जो वीडियो में आगे डिस्कस करने वाले हैं, लेकिन फर्स्ट मेथड अभी मैं आपको बता देता हूँ, वेरिएबल सेपरेबल मेथड, जिसमें वेरिएबल को सेपरेट करके इंटीग्रेट करना होता है। मतलब y को dy के साथ रखना है, x को dx के साथ रखना है, उसके बाद इंटीग्रेट करना है। तो ये y स्क्वायर बाई टू होगा, ये x स्क्वायर बाई टू होगा और प्लस होगा c। फाइनली आप देखें तो x स्क्वायर बाई टू या LCM एक बार ले लूँ तो हमारे पास बनेगा y square equal to x square plus two c, और इसको हम बोल सकते हैं y square minus x square equal to two c. और ये जो है ये रेक्टेंगुलर हाइपरबोला का इक्वेशन है क्योंकि ए एंड बी की वैल्यू सेम है। क्लियर? चलिए आगे बढ़ते हैं। चलिए तो यहाँ से हम बात करेंगे चैप्टर का next segment which is solution of differential equation. तो जैसा कि आप जानते हैं स्टार्टिंग में दो चीजें हमने डिस्कस किया था कि इस चैप्टर में हम दो चीजें सीखने वाले हैं। First thing is formation of differential equation, और वो काम हमने कंप्लीट कर दिया है। एक बार जल्दी से अगर मैं आपको Recape करवाऊं तो सबसे पहला सेगमेंट आज के सेशन का हमने डिस्कस किया था differential Equation किसको बोलते हैं और differential Equation का ऑर्डर एंड डिग्री क्या होता है। उसके बाद सेकेंड मेजर टॉपिक जो हमने डिस्कस किया it is formation of differential equation. इसमें क्या होता है, हमारे पास एक इक्वेशन होता है जिसको हम सॉल्यूशन बोलते हैं या कर्व बोलते हैं या फंक्शन बोलते हैं। आपको क्या करना है, इसका डिफरेंशिएशन करना है, तो आपको जो मिलेगा वो Differential Equation होगा। क्वेश्चन में हर बार आपको पूछते थे फाइंड द Differential Equation, तो जो सॉल्यूशन आपको दिया होता था, जो इक्वेशन आपको दिया होता था, आप उसका डिफरेंशिएशन करते थे। कितनी बार डिफरेंशिएशन करते थे? जितने डिफरेंस, जितने आर्बिट्ररी कांस्टेंट है उतनी बार। और क्या ध्यान रखना है कि जो भी Differential Equation मिले it should be free from arbitrary constant. ये फर्स्ट सेगमेंट। अब आते हैं दूसरे सेगमेंट पे, चैप्टर का second point which is solution of differential equation. कोई भी एग्जाम ले लो, फिर चाहे वो बोर्ड का एग्जाम हो, gujcet का एग्जाम हो, जी मेन या एडवांस का एग्जाम हो, किसी भी एग्जाम में Differential Equation जो चैप्टर है इसका मेन टॉपिक जो है वो है solution of differential equation. Mainly ये चैप्टर आपको इसीलिए सिखाया जाता है ताकि आप Differential Equation को सॉल्व कर सके। तो इस बार आपके सामने क्या होगा, Differential Equation दिया होगा, आपको उसको सॉल्व करना है तो आपको सॉल्यूशन मिलेगा, और सॉल्यूशन फाइंड करने के लिए आप Differential Equation को इंटीग्रेट करेंगे। सॉल्यूशन फाइंड करने के तीन मेथड्स हैं। First method is variable separable form, second method is homogeneous differential equation and third method is linear differential equation. Turn by turn जो भी Differential Equation दिया होगा उसको सोल्व करने के ये तीन डिफरेंट मेथड्स है, वो हम सीखेंगे। उसके बाद चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा। दो तीन चीजें और छोटी मोटी है उसको भी हम डिस्कस करेंगे, Length of Subtangent, Subnormal और कुछ खास टाइप के Differential Equation के सॉल्यूशंस भी देखेंगे। तो चलिए बात करते हैं सबसे पहला मेथड जिससे हम किसी भी Differential Equation को सोल्व कर सकते हैं, which is variable separable form. तो इसमें आपके पास क्या होता है, कोई जो Differential Equation है कुछ इस तरीके से आपको दिया होगा, जैसे कि f of x dy equal to f of y dx, ठीक है। तो ये कोई एक Differential Equation है, या फिर Differential Equation है वो dy by dx equal to f of y by f of x, इस फॉर्म में भी दे सकते हैं। ये दोनों Differential Equation है और ये दोनों एक ही Differential Equation है। अब हमारा काम है इसको हमें सोल्व करना है। बहुत पहले मैंने आपको बताया कि Differential Equation को सोल्व करने के लिए आपको इंटीग्रेट करना पड़ेगा। इंटीग्रेशन कैसे करेंगे, तो फर्स्ट मेथड हम सीख रहे हैं वेरिएबल सेपरेबल मेथड। इस मेथड में क्या होता है कि dy जो है ना उसके साथ y वाले टर्म्स रखने हैं और dx जो है उसके साथ x वाले टर्म्स रखने हैं। dx एंड x वाले टर्म्स एक साइड, dy एंड y वाले टर्म्स एक साथ। जैसे ही ऐसा बन जाए फिर हम दोनों साइड इंटीग्रेट कर देंगे। फिर यहां से आपका इनडिफाइनाइट का कंसेप्ट स्टार्ट होता है कि आप किस तरीके से ये दोनों फंक्शन को या जो भी टर्म्स आपके पास अवेलेबल है उसको कैसे इंटीग्रेट करते हैं। जैसे क्वेश्चंस हम देखेंगे तो आपको आइडिया मिलता जाएगा कि किस तरीके की सिचुएशन होती है। बहुत सिंपल सिंपल इंटीग्रेशन के साथ आपको डील करना पड़ेगा। बट बेसिक चीज ये है कि जो भी Differential Equation है उसमें dx के साथ सारे x वाले टर्म्स आपको कलेक्ट करने हैं और dy के साथ सारे y वाले टर्म्स रखने हैं, ठीक है। एक और चीज मैं आपको यहाँ पे बताना चाहूंगा कि सॉल्यूशन जो है ना, क्योंकि हम अभी सॉल्यूशन फाइंड कर रहे हैं Differential Equation का, तो सॉल्यूशन दो टाइप का होगा। एक होगा जनरल सॉल्यूशन, एक होगा प्रिंसिपल सॉल्यूशन। जनरल सॉल्यूशन मतलब जिसमें आर्बिट्ररी कांस्टेंट होंगे, तो जो भी Differential Equation है उसका सॉल्यूशन आपको फाइंड करना है तो आप इंटीग्रेशन करेंगे, और जैसे ही आप इंटीग्रेशन करेंगे तो आर्बिट्ररी कांस्टेंट भी उसमें आएगा। तो अगर कोई सॉल्यूशन ऐसा है जिसमें आर्बिट्ररी कांस्टेंट प्रेजेंट है तो उसको जनरल सॉल्यूशन बोलेंगे, और अगर प्रिंसिपल सॉल्यूशन आप फाइंड कर रहे हैं तो it is free from arbitrary constant. अगर किसी Differential Equation का पर्टिकुलर सॉल्यूशन आपको चाहिए तो उसमें आर्बिट्ररी कॉन्स्टेंट्स नहीं होंगे। तो आर्बिट्ररी कांस्टेंट कहाँ जाएँगे? तो पर्टिकुलर सॉल्यूशन भी अगर आपको फाइंड करना है तो भी पहले तो हमें जनरल सॉल्यूशन फाइंड करना पड़ेगा, फिर Differential Equation के साथ एक कंडीशन आपको दी होगी, वो जैसे ही कंडीशन अप्लाई करेंगे तो आपको आर्बिट्ररी कांस्टेंट की वैल्यू मिल जाएगी, उसको वापस आप सॉल्यूशन में रख देंगे तो जो सॉल्यूशन आपको मिलेगा वो पर्टिकुलर सॉल्यूशन होगा। यहाँ पे एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज डिस्कस करना जरूरी है, ध्यान से देखना, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज है। First thing, differential equation of order four, four order का Differential Equation है तो उसके जनरल सॉल्यूशन में नंबर ऑफ आर्बिट्ररी कांस्टेंट कितने होंगे? सोचो, किसी भी Differential Equation का ऑर्डर अगर फोर है तो वो Differential Equation कैसे बना होगा? कोई एक इक्वेशन होगा जिसमें चार आर्बिट्ररी कांस्टेंट होंगे, तो आपने उसको फोर टाइम डिफरेंशिएट किया होगा, तब वो Differential Equation मिला होगा। अब वो Differential Equation से वापस अगर सॉल्यूशन में जाना है तो आपको चार बार इंटीग्रेशन करना पड़ेगा। चार बार इंटीग्रेशन करेंगे तो हर एक बार इंटीग्रेटिंग कांस्टेंट आएगा, तो चार इंटीग्रेटिंग कांस्टेंट उसमें आएँगे, तो नंबर ऑफ आर्बिट्ररी कांस्टेंट उसमें होंगे फोर। लेकिन अगर मैं पर्टिकुलर सॉल्यूशन की बात करूं तो Differential Equation चाहे किसी भी ऑर्डर का हो, उसमें नंबर ऑफ आर्बिट्ररी कांस्टेंट जीरो होते हैं अगर वो पर्टिकुलर सॉल्यूशन है तो। ठीक है, दूसरी चीज मैं बोल रहा हूं, ध्यान से सुनना। अगर किसी Differential Equation के जनरल सॉल्यूशन में थ्री आर्बिट्ररी कांस्टेंट है तो ऑर्डर ऑफ Differential Equation क्या होगा? अगर किसी Differential Equation के जनरल सॉल्यूशन में थ्री आर्बिट्ररी कांस्टेंट आ रहे हैं तो वो जनरल सॉल्यूशन जिस Differential Equation का है उसका ऑर्डर क्या होगा? उसका ऑर्डर होगा थ्री।
तभी उसके जनरल सॉल्यूशन में तीन आर्बिट्ररी कांस्टेंट आए होंगे। या फिर जनरल सॉल्यूशन में थ्री आर्बिट्ररी कांस्टेंट है तो आपने उसको तीन बार डिफरेंशिएट किया होगा तभी आपको Differential Equation मिला होगा। और किसी भी इक्वेशन को तीन बार डिफरेंशिएट करेंगे तो जो Differential Equation आपको मिलेगा उसका ऑर्डर थ्री हो जाएगा। क्लियर? चलिए अब कुछ क्वेश्चंस करते हैं तो आपको पता चलेगा कि Differential Equation कैसे दिया होता है और उसको वेरिएबल सेपरेट करके कैसे इंटीग्रेट करना है और कैसे उसका सॉल्यूशन फाइंड करना है। तो फर्स्ट इक्वेशन आपके सामने है, इसमें dy by D x वाली टर्म है, इसका मतलब कि ये Differential Equation है। आपको फाइंड करना है जनरल सॉल्यूशन, मतलब कि आपको इंटीग्रेशन करना है। तो जैसा कि मैंने बोला, सबसे पहले आपको y वाले टर्म्स एंड x वाले टर्म्स अलग-अलग करने हैं। तो सबसे पहले मैं ये जो टर्म है ना इसको राइट साइड में लिख लेता हूं, तो ये कुछ ऐसा हो जाएगा। अब dy by dx एक बार फिर से स्क्वायर रूट भी अगर दोनों को सेपरेट दे दूं तो ये ऐसा होगा। अब dy यहाँ पे लेफ्ट हैंड साइड में है तो y वाले टर्म्स यहाँ पे ले लो एंड x वाले टर्म्स राइट हैंड साइड में है तो dx को वहां पे ले लो। ध्यान रखना है dy and dx should be always in numerator. इसका उल्टा आप नहीं कर सकते कि dy को राइट हैंड साइड में ले लिया और dx को लेफ्ट हैंड साइड में ले लिया, क्योंकि dx के साथ x वाले टर्म्स, dy के साथ y वाले टर्म्स रखने हैं। इसके साथ साथ dy and dx को न्यूमरेटर में भी रखना है। ऐसा क्यों? क्योंकि अगर dy and dx numerator में होंगे तभी आप उसको इंटीग्रेट कर पाएंगे। तो अभी देखिए y and x वाले टर्म्स अलग हो गए तो हम ये, अ, वेरिएबल Separable हो, सेपरेट हो गए हैं। अब आप इसको इंटीग्रेट कर देंगे। अब इंटीग्रेशन के फॉर्मूलाज आपको याद होने चाहिए। ये साइन इनवर्स y होता है इसका इंटीग्रेशन, इसका इंटीग्रेशन होता है sine inverse x and plus c तो आएगा ही जब आप इंटीग्रेट करेंगे तो। तो फाइनली अगर आप देखें तो sine inverse x plus sine inverse y equal to c, ये आपका आंसर होगा ऑप्शन ए। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए। अगेन आपके पास एक Differential Equation है, आपको उसका जनरल सॉल्यूशन फाइंड करना है, मतलब आपको इंटीग्रेशन करना है। तो सबसे पहला काम हमारा ये होगा, तीन मेथड है, बाकी के दो मेथड तो आपको पता नहीं है, तो अभी फर्स्ट मेथड से ही हम चलेंगे और हमारा काम है वेरिएबल को सेपरेट करना। तो सबसे पहले dy by D x को सब्जेक्ट बनाओ और y and x वाले टर्म्स को राइट हैंड साइड में ले लो, फिर y वाले टर्म्स dy के साथ ले लो एंड x वाले टर्म्स के साथ dx को ले लो। अब वेरिएबल सेपरेट हो चुके हैं तो इसका इंटीग्रेशन ले लो। तो यहाँ पे आ जाएगा log mod y equal to minus log mod x। और ध्यान रखना है कि अगर इंटीग्रेशन करते टाइम सारे टर्म्स अगर log में है तो आपको कांस्टेंट टर्म भी log c लेना है। तो लेफ्ट हैंड साइड में तो log y है, लेकिन राइट हैंड साइड में आप ध्यान से देखिए, क्या आपको log c minus log x दिख रहा है? और log की प्रॉपर्टी अगर लगाएंगे, log a minus b होता है log a by b। अब दोनों साइड से आप log को हटा सकते हैं, तो y equal to c by x और इधर x y कर देंगे तो c। ये आपका जनरल सॉल्यूशन होगा x y equal to c। Clear? एक और चीज यहाँ पे मैं बताना चाहूंगा, अगर मान लीजिए किसी ने नहीं पता चला कि वहां पे log c लेना है और किसी ने log y equal to minus log x plus c कर दिया, तो क्या आंसर गलत आएगा? बिल्कुल नहीं। देखो तो क्या करना है, log y plus log x कर देना है और राइट हैंड साइड में है c। Again log a plus b होता है log a b c। अब log सामने जाएगा तो x y equal to e raise to c हो जाएगा और e raise to c जो है ना वो अपने आप में एक कांस्टेंट है, तो उसको भी आप c कंसीडर कर सकते हैं। एक बार फिर से ध्यान से समझिए, c अगर कांस्टेंट है तो e की पावर में c भी कांस्टेंट होगा, 2 अगर कांस्टेंट है तो e पावर 2 भी कांस्टेंट ही होगा। क्लियर? तो तब भी आपका आंसर मतलब कि general solution x into y equal to c ही आएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन। अगेन आपके पास एक Differential Equation है और आपको उसको सोल्व करना है। तो सबसे पहले dy by d x equal to e raise to x plus y को आप लिख सकते हैं e raise to x into e raise to y। अब dy left hand side में है तो dy के साथ y वाले टर्म्स ले लेंगे और e raise to x right hand side में है तो dx उसके साथ जाने देंगे। और थोड़ा सा ध्यान से देखें तो ये e raise to minus y d y और ये e raise to x d x है, दोनों साथ साइड आप इंटीग्रेशन कर देंगे तो e रेस टू एक्स का e raise to x integration होता है, प्लस सी भी होता है, e raise to minus y का e raise to minus y भी होता है, लेकिन y के कोएफिशिएंट से आपको डिवाइड करना पड़ेगा। तो फाइनल जो आपका आंसर है वो है minus e raise to minus y equal to e raise to x plus c. अब जनरल सॉल्यूशन आप याद करिए, जनरल सॉल्यूशन आप क्लास 11 Trigonometric इक्वेशंस को सोल्व करते टाइम भी उसका general solution and particular solution find करते थे। और अगर आपको याद है तो आप जानते होंगे कि जनरल सॉल्यूशन जो है ना उसमें कई बार थोड़ा सा प्रॉब्लम हो सकता है आंसर लिखने में। अब देखिए हमारा जो आंसर आया है ऐसा कोई आंसर ऑप्शंस में अवेलेबल नहीं है, तो हम इसमें थोड़ा सा चेंज कर देते हैं। ये ई रेस टू एक्स को यहाँ पे रहने देते हैं, लेफ्ट हैंड साइड वाला टर्म राइट हैंड साइड में आके प्लस हो जाएगा, राइट हैंड साइड से सी जो है वो इधर आके माइनस सी हो जाएगा। अब आप देखेंगे तो ऐसा कोई ऑप्शन अभी भी आपको नहीं दिख रहा है, लेकिन आप ऐसे ऑप्शंस मार्क करिए जहां पे e की पावर में x है और e की पावर में माइनस वाई है, तो एक यहाँ पे है, और बाकी कहीं पे है ही नहीं। देखो तो डायरेक्टली आपको समझ में आता है यही आपका सॉल्यूशन है। लेकिन अगर कोई पूछे कि ऑप्शन में तो सी है और आपके पास माइनस सी आया है, तो ये दोनों कैसे सेम हो गए, तो आपको बताना है कि दुनिया में किसी को नहीं पता है कि सी कितना है, तो किसी को ये भी नहीं पता है माइनस सी कितना है, तो माइनस सी को आप सी भी कंसीडर कर सकते हैं, क्योंकि अगेन वही बात है कि अगर टू कांस्टेंट है तो माइनस टू भी कांस्टेंट है, रहेगा तो कांस्टेंट ही। या फिर अगर आपको ऐसा है कि नहीं नहीं ऐसा नहीं चलेगा, तो मैं क्या कर सकता हूँ, ये e raise to minus y है इंटीग्रेशन, यहाँ से इस स्टेप से जो आपने इंटीग्रेशन किया है उसमें राइट हैंड साइड में जैसे e raise to x plus c किया तो मैं लेफ्ट हैंड साइड में भी तो प्लस सी कर सकता हूँ, क्योंकि लेफ्ट हैंड साइड में भी इंटीग्रेशन किया है। तो ये minus e raise to minus y plus c equal to e raise to x और finally e raise to x plus e raise to minus y equal to c, तो एग्जैक्ट आपका आंसर आ जाएगा। तो अब आपके माइंड में कंफ्यूजन होगा कि भैया राइट साइड में प्लस सी करना है कि लेफ्ट हैंड साइड में प्लस सी करना है, तो मैं बोलूंगा ये टेंशन लेने का नहीं है, आप कहीं पे भी प्लस सी कर सकते हैं, कहीं पे भी लॉग सी भी कर सकते हैं, क्योंकि सी भी कांस्टेंट है, माइनस सी भी कांस्टेंट है, लॉग सी भी कांस्टेंट है। तो आप बोलेंगे ऐसा थोड़ी चलेगा तो, तो हर बार डिफरेंट आंसर आएगा। बिल्कुल हंड्रेड परसेंट हर बार डिफरेंट आंसर ही आएगा। तो फिर कैसे मैच करें कि कौन सा ऑप्शन करेक्ट है, जैसे मैंने किया वैसे। देखो e की पावर में x है एंड e की पावर में माइनस वाई है, यहाँ पे माइनस एक्स एंड वाई है तो ये तो कभी नहीं आएगा, माइनस एक्स माइनस वाई है ये भी कभी नहीं आएगा, इसमें भी माइनस एक्स माइनस वाई है ये भी कभी नहीं आएगा, तो बचा हुआ ऑप्शन ही हमारा आंसर होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। ये फर्स्ट क्वेश्चन आया है जहां पे पर्टिकुलर सॉल्यूशन की बात हो रही है। तो पर्टिकुलर सॉल्यूशन में भी मैंने आपको बोला कि पहले तो हमें जनरल सॉल्यूशन ही फाइंड करना है। तो d y by d x equal to ये टर्म इधर ले लेंगे तो ऐसा हो जाएगा, फिर y d y equal to minus x d x हो जाएगा, फिर दोनों साइड इंटीग्रेशन कर देंगे तो ये y square by two equal to minus x square by two plus c हो जाएगा। अब पर्टिकुलर सॉल्यूशन की अच्छी बात यह है कि आप राइट हैंड साइड में करो प्लस सी या लेफ्ट हैंड साइड में करो, लॉग सी करो या ओनली सी करो, आपका एग्जैक्ट आंसर ही आएगा। ठीक है, तो ये तो हो गया जनरल सॉल्यूशन। अब पर्टिकुलर सॉल्यूशन फाइंड करना है ना, तो उस टाइम पे ऑलवेज आपको ऐसी एक कंडीशन बाजू में दी होगी। इसका मीनिंग होता है कि जब आप x इक्वल टू वन पुट करेंगे तो आपको y भी वन मिलेगा। ये अंदर जो y के अंदर होती है ना वो x की वैल्यू होती है और y के सामने होती है वो y की वैल्यू होती है।
तो इस तरीके से इस कंडीशन का हेल्प लेके आप x सॉरी c की वैल्यू फाइंड कर सकते हैं। तो x y one one put करो तो one by two equal to minus one by two plus c, तो फाइनली c आपको मिलेगा one by two plus one by two बोले तो वन। और इस तरीके से आपको पर्टिकुलर सॉल्यूशन मिलेगा। अगर जनरल सॉल्यूशन में आप c की वैल्यू रखेंगे तो y square by two equal to minus x square by two plus one. थोड़ा सा सिंप्लीफिकेशन, तो y square by two plus x square by two equal to one और finally x square plus y square equal to two is the correct answer. वैसे एक ही ऑप्शन ऐसा है जहां पे कांस्टेंट टू है और वही हमारा करेक्ट आंसर है। क्लियर? चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अगेन एक Differential Equation दिया है और सॉल्यूशन करना है। ऑलवेज आपको ये बात बहुत अच्छे से अपने माइंड में सेट करके रखनी है कि इंटीग्रेशन कब करना है, डिफरेंशिएशन कब करना है। अगर Differential Equation फाइंड करना है तो डिफरेंशिएशन करना है, अगर Differential Equation गिवन है आपको सॉल्यूशन फाइंड करना है तो इंटीग्रेशन करना है। तो पहले तो एक टर्म को राइट साइड में ले लो, अब वेरिएबल्स को सेपरेट करो तो sec square x and d x and right hand side में से x वाला टर्म इधर आ जाएगा और सिमिलरली y वाले टर्म्स सारे राइट हैंड साइड में रहेंगे और ये dx है तो अच्छा टेन वाई इधर आ जाएगा। और ये क्वेश्चन में है ना थोड़ा सा गड़बड़ है, यहाँ पे dy होना चाहिए क्योंकि दोनों dx dx दे दिया है, तो ये तो dy बराबर लिखा बट ये dy होना चाहिए, ठीक है। तो ये फिर वेरिएबल सेपरेट हो जाने के बाद इंटीग्रेट करेंगे। क्या आपको याद है डिनोमिनेटर में एक फंक्शन है और न्यूमरेटर में उसका डेरिवेटिव है, मतलब सिचुएशन कुछ ऐसी है, नीचे फंक्शन है ऊपर उसका डेरिवेटिव है और इसका इंटीग्रेशन करना है। क्या आपको याद है इसका integration log mod f of x होता है? अगर याद नहीं है तो आपको टेन एक्स को टी ले लेना है, तो sec square x d x d t हो जाएगा, डी टी बाई टी का इंटीग्रेशन लॉग मोड टी हो जाएगा और टी के प्लेस पे वापस टेन एक्स रख देना है। सिमिलरली राइट हैंड साइड में भी लॉग मोड टेन वाई होगा और दोनों लॉग में है तो कांस्टेंट टर्म भी हम लॉग में ही पुट करना पसंद करेंगे। तो ये लॉग मोड टेन एक्स और राइट हैंड साइड में देखिए log c minus log tan y है, उसको लिखेंगे log c by tan y और फाइनली दोनों साइड लॉग लॉग कट करेंगे तो इधर tan x into tan y equal to c और tan x into tan y equal to c, ये हमारा आंसर आ जाएगा। क्लियर? चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। अगेन आपको पूछा है पर्टिकुलर सॉल्यूशन और आई थिंक ये तीसरी बार वही Differential Equation आया है। Dy by d x equal to minus y by x, y वाले टर्म्स dy के साथ और x के साथ में dx और दोनों साइड इंटीग्रेशन, एक साइड माइनस भी है ये log मोड y हो जाएगा माइनस log मोड x हो जाएगा, दोनों log में है तो log मोड c भी कर देंगे, तो ये log y equal to log c by x हो जाएगा, तो x into y equal to c होगा। This is called general solution. Particular solution के लिए इस कंडीशन का यूज करना है। इसका मतलब होता है x इक्वल टू टू है then y equal to one है, तो ये x इंटू वाई है, तो two into one two equal to c। इस तरीके से आपको c की वैल्यू मिलेगी। c की वैल्यू जैसे ही आप जनरल सॉल्यूशन में रखेंगे तो आपको पर्टिकुलर सॉल्यूशन मिलेगा, x into y equal to two is the correct answer. एक यहाँ पे वार्निंग मैं आपको देना चाहूंगा, जब भी क्वेश्चन को रीड करें तो ध्यान से देखना है कि जनरल सॉल्यूशन पूछा है कि पर्टिकुलर सॉल्यूशन। रीड करने के बाद भी अगर पर्टिकुलर सॉल्यूशन पूछा है तो लास्ट तक ये चीज माइंड में रखनी है। कई बार क्या होता है कि जैसे ही क्वेश्चन को देखा, इंटीग्रेशन करने लगे, वेरिएबल सेपरेट हो गए, इंटीग्रेशन हो गया, जनरल सॉल्यूशन मिल गया, तो हम खुश हो जाते हैं और ये ध्यान से निकल जाता है कि आगे भी पर्टिकुलर सॉल्यूशन भी फाइंड करना है, क्वेश्चन आधा रह जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। जनरल सॉल्यूशन फाइंड करना है और Differential Equation जो है वो है two x d y by d x minus y equal to zero. Y को इस साइड ले लेता हूँ मैं, फिर डी वाई के नीचे वाई ले लेता हूँ और ये डी एक्स इधर और एक्स इधर। टू को आप कहीं पे भी रख सकते हैं, मैं इधर रख देता हूँ। फिर इसको दोनों साइड आप इंटीग्रेट करेंगे तो क्या होगा, two log mod y equal to log mod x, और दोनों टर्म्स, दोनों आंसर, दोनों साइड लॉग वाले टर्म है तो सी भी लॉग में ही लेंगे। तो इसको हम लिख सकते हैं लॉग वाई स्क्वायर और ये है लॉग एक्स इंटू सी। दोनों साइड से लॉग को हटा देंगे तो y square equal to x into c. क्या आपको कोई ऐसा इक्वेशन याद है जिसमें वाई स्क्वायर एंड एक्स आता हो? यस। क्या ये इक्वेशन आपको y square equal to four a x जैसा दिख रहा है? देखो फोर ए की जगह पे सी है, वाई स्क्वायर की जगह पे वाई है और मल्टीप्लीकेशन में एक्स भी है। और ये जो इक्वेशन है ना, ये पैराबोला को रिप्रेजेंट करता है। मतलब कि ये जो Differential Equation है ना, ये पैराबोला का Differential Equation है। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। The differential equation of this has a solution. तो अगेन y वाले टर्म्स एक साथ लेंगे तो ये साइन स्क्वायर y और dx वाले टर्म्स इधर रहेंगे। वेरिएबल सेपरेट हो जाने के बाद इंटीग्रेशन करेंगे तो यहाँ पे cosec square y dy होगा और यहाँ पे इंटीग्रेशन ऑफ dx होगा। कोसेक स्क्वायर का इंटीग्रेशन आपको याद होना चाहिए माइनस कोट वाई होता है और dx का इंटीग्रेशन x प्लस सी होगा। तो x प्लस कोट वाई मेरा आंसर आ रहा है। इधर x है, कोट वाई को इधर ले लेंगे तो प्लस कोट वाई हो जाएगा, c माइनस हो या प्लस हो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, तो x प्लस कोट वाई आपका आंसर होना चाहिए। अब अगर अभी भी आपको कंफ्यूजन है कि माइनस सी है फिर भी हम c क्यों ले रहे हैं, तो देखिए x plus cot y हमारा आंसर है, ये तो फाइनल है, इसमें x माइनस कोट वाई है तो ये तो कभी नहीं आएगा। ये y प्लस कोट एक्स है, देखो इधर x है और इधर y ऑप्शन सी में है तो वो भी कभी नहीं आएगा। इधर भी अगर आप देखेंगे तो बीच में माइनस ही है, कोट y माइनस एक्स, लेकिन हमारे पास प्लस है तो ये भी आंसर नहीं आएगा। बाकी बचा वही हमारा करेक्ट आंसर होगा। चलिए अगेन एक Differential Equation दिया है और हमें उसको सोल्व करना है, तो डी वाई वाला सिर्फ एक ही टर्म है और बाकी सारे टर्म्स है वो एक्स में है, तो उसको डी एक्स के साथ लिख लेंगे और वेरिएबल सेपरेट हो जाने के बाद इंटीग्रेट करेंगे। इसका इंटीग्रेशन y हो जाएगा। इसका इंटीग्रेशन कैसे करें, कुछ इसमें सोचने की जरूरत नहीं है, सिर्फ Trigonometric आइडेंटिटी आपको याद होनी चाहिए। One minus cos by one plus cos होता है tan square x by two. अरे बाप रे, ऐसा तो कुछ नहीं पता है। बिल्कुल ऐसा आपको पता होना चाहिए। Trigonometric identities आपको इलेवेंथ से लोग बता रहे होंगे कि इसको करना बहुत जरूरी है। यही एग्जाम्पल देख लीजिए, Differential Equation का सॉल्यूशन और उसमें भी वेरिएबल Separable form मुझे बहुत अच्छी तरीके से आता है, but one minus cos by one plus cos tan square x by two होता है। अगर ये नहीं पता है तो इसको मैं इंटीग्रेट नहीं कर पाऊंगा। तो अगर आपको इलेवन ट्वेल्थ का maths बहुत अच्छे से सीखना है तो Trigonometric identities आपको आनी चाहिए, याद होनी चाहिए, रेगुलर बेसिस पे उसका रिवीजन होना चाहिए। अगर आपको याद नहीं है तो आप इस चैनल के प्लेलिस्ट को चेकआउट करिए, वहां पे एक वीडियो आपको ऐसा भी मिलेगा, डिस्क्रिप्शन में भी उसका लिंक मिल जाएगा, जिसमें मैंने सारी Trigonometric identities डिस्कस की है और ये वाली जो आइडेंटिटी है ये भी आपको उसमें मिल जाएगी। उस वीडियो को आप रेगुलर इंटरवल पे देखते रहिए, रिवाइज करते रहिए, उसका नोट्स बनाइए, उसको रीड करते रहिए, तो एक टाइम के बाद आपको याद रह जाएगा। याद रह जाने के बाद भी कुछ इंटरवल के बाद आपको रिवाइज करना पड़ेगा, अदरवाइज ये ऐसी चीज है कि हम भूल जाते हैं। ये आपका या किसी का पर्सनल मैटर नहीं है, सबके साथ ऐसा होता है, मेरे साथ भी ऐसा होता है। अगर दो साल तक मैं भी पढ़ाना छोड़ दूं तो मैं भी Trigonometric identities या डिफरेंशिएशन इंटीग्रेशन के फॉर्मूलाज भूल जाऊंगा। तो रेगुलर बेसिस पे उसको रिवाइज करना बहुत जरूरी है, उसके टच में रहना बहुत जरूरी है। पेन पेपर लेके रीडिंग करना अब आप लोगों को शायद पसंद नहीं होता है, इसलिए मैं आपको सजेस्ट कर रहा हूं कि वो वीडियो आप देख लीजिए और जब भी आपको टाइम मिले उसको रिवाइज करते रहिए। तो हाँ, अभी क्वेश्चन हमारा आता है तो y इक्वल टू फिर tan square x by two का इंटीग्रेशन की कोई डायरेक्ट आइडेंटिटी नहीं है, बट टेन स्क्वायर का integration sec square x by two minus one, ये भी Trigonometric identity टेंथ की है, और ये टेंथ की जो तीन आइडेंटिटी है वो भी मैंने उस वीडियो में इंक्लूड की है, मतलब कि वो पूरा पैकेज है आपके लिए, उसके बाहर कभी भी आपको कोई आइडेंटिटीज की रेगुलर बेसिस पे जरूरत नहीं पड़ेगी। अब आपके पास राइट हैंड साइड में दो टर्म है, दोनों का इंटीग्रेशन आपको पता है, सेक स्क्वायर का इंटीग्रेशन टेन होता है, एन माइनस वन का माइनस एक्स प्लस सी होगा। एक छोटी सी गलती यहाँ पे है कि sec square x by two का integration tan x by two होता है, ये तो बराबर, बट एक्स का कोएफिशिएंट वन बाई टू है तो आपको वन बाई टू से डिवाइड भी करना होता है। तो y equal to two tan x by two minus x plus c, ऐसा कोई आंसर अगर है तो वो करेक्ट ऑप्शन है, ऑप्शन ए। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब ये कुछ बेसिक लेवल के क्वेश्चन थे। अब आपके सामने जो है उसमें ऑप्शंस आपको नहीं दिख रहे क्योंकि ये थोड़ा सा लेंथी क्वेश्चन है, mcq में तो ऐसा क्वेश्चन नहीं आ सकता है, लेकिन इसको छोटा बना के भी पूछ सकते हैं, इसके लिए आपके नॉलेज में होना बहुत जरूरी है। कुछ Differential Equation ऐसे होंगे जो तीन मेथड जो मैंने बताए, जिसमें से एक मेथड हमने सीखा और दो मेथड आगे सीखने वाले हैं, वो तीन में से किसी भी मेथड से सोल्व नहीं होता है। तो ऐसी सिचुएशन में आपको क्या करना है, यहाँ पे देखिए वेरिएबल सेपरेट नहीं होंगे, dy के साथ y वाले टर्म, dx के साथ x वाले टर्म्स नहीं आएंगे, आप कितना भी ट्राई कर लीजिए। ऐसी सिचुएशन में आपको x plus y plus one को t ले लेना चाहिए, फिर इसको x के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करेंगे, differentiate with respect to x, तो ये वन होगा, ये dy by D x होगा, ये जीरो होगा और ये dt by D x होगा। सो फाइनली आपको dy by D x की जो वैल्यू है ये dt by d x minus one मिलेगी। अब ये dy by D x की जगह पे वैल्यू पुट करेंगे तो dt by d x minus one, और राइट हैंड साइड में x plus y plus one को हमने t लिया है तो वहां पे हो जाएगा t square. So dt by d x हमारे पास आ चुका है टी स्क्वायर प्लस वन, और now it can be converted into variable separable form. dt के साथ t वाले टर्म आ जाएंगे और dx वाला टर्म अकेला रहेगा। फिर इन दोनों साइड आप इंटीग्रेशन करके इजीली सॉल्यूशन फाइंड कर सकते हैं। T square plus one, one by one plus x square का इंटीग्रेशन टेन इनवर्स एक्स होता है, इधर x और प्लस सी। वापस से आप t की वैल्यू रख दीजिए तो tan inverse x plus y plus one equal to x plus c, and this is general solution of this differential equation. Clear? एक और क्वेश्चन आप देखिए, तो यहाँ पे भी सेक के अंदर घुस गए हैं x एंड y, तो किसी भी हाल में अब x एंड y को dx एंड dy के साथ अलग-अलग या सेपरेट नहीं किए जा सकते हैं। ऐसे सिचुएशन में आपको क्या करना है, x प्लस वाई को t लेना है, फिर इसको डिफ्रेंशिएट करना है, x का डेरिवेटिव वन, y का होगा dy by dx, derivative of t with respect to x is dt by dx, dy by dx को सब्जेक्ट बना के वैल्यू पुट करो तो dy by dx हो जाएगा dt by dx minus one और ये हो जाएगा sec t।
फिर d t by d x equal to sec t plus one होगा। अब इसको वेरिएबल सेपरेट आप कर सकते हैं, d t by sec t plus one और यहाँ पे हो जाएगा डी एक्स। अब वेरिएबल सेपरेट हो गए तो अब इंटीग्रेशन भी हो सकता है। कैसे? अब ये आपको पता होना चाहिए कि इसको इंटीग्रेट कैसे करें। सेक को कॉस में कन्वर्ट करो तो वन बाई कॉस होगा, एलसीएम लेंगे तो वन प्लस कॉस टी और कॉस टी ऊपर भी चला जाएगा, डी टी होगा और राइट हैंड साइड में तो इंटीग्रेशन हो चुका है। अब cos t by one plus cos t को कैसे इंटीग्रेट करें, ये बहुत बड़ा सवाल है। तो अब ये है ना, आपको इंटीग्रेशन तो पहले आना चाहिए तो ही कुछ कर सकते हैं। Cos t को हम बोल सकते हैं cos square t by two minus sine square t by two, ये cos t की आइडेंटिटी है। वन प्लस cos t होता है two cos square t by two d t और ये इंटीग्रेशन हो चुका है x plus c. One by two constant है वो बाहर आ जाएगा, डिनोमिनेटर दोनों को सेपरेट देंगे तो यहाँ पे होगा वन और यहाँ पे होगा tan square t by two and d t equal to x plus c. और आगे की अगर बात करें तो वन प्लस टेन स्क्वायर होता है sec square t by two d t equal to x plus c. Sec square का इंटीग्रेशन अभी अभी हमने किया था, टेन टी बाई टू और टी का कोएफिशिएंट वन बाई टू से डिवाइड करेंगे equal to x plus c. One by two one by two cancel हो जाएगा, टेन टी बाई टू में टी की वैल्यू रख देंगे x plus y by two equal to x plus c. उम्मीद कर रहा हूं कि पूरा सॉल्यूशन आपको दिख रहा होगा, मैं बीच में नहीं आ रहा हूं। तो इस तरीके से आप किसी भी Differential Equation को अगर उसमें वेरिएबल सेपरेट हो रहे हैं तो वेरिएबल Separable form से सॉल्व कर सकते हैं। अब बाकी बचे हैं दो मेथड हमारे पास, Homogenous Differential Equation क्या होता है और उसको कैसे सोल्व करते हैं, लीनियर Differential Equation कैसा होता है और उसको कैसे सोल्व करते हैं। उसके बाद एक दो छोटे छोटे टॉपिक्स है, इसके बारे में आगे हम बात करेंगे। चलिए तो आगे बढ़ते हैं और यहाँ से वेरिएबल Separable form जो सॉल्यूशन ऑफ Differential Equation का फर्स्ट मेथड था वो कंप्लीट होता है। यहां से आगे हम डिस्कस करने वाले हैं second method to find the solution of differential equation which is called homogeneous differential equation. तो Homogenous Differential Equation जो है ना, उसमें x एंड y वाले दो टर्म्स होते हैं और ये एक ऐसा इक्वेशन है जिसमें अगर आप फंक्शन में जो x एंड y वेरिएबल है उसमें से x को लेमड़ा x से एंड y को लेमड़ा y से रिप्लेस करें, उसके बाद लेमड़ा कॉमन निकालने से आपके पास फंक्शन वापस आ जाता है। एज फॉर एग्जांपल जो होमोजीनियस फंक्शन होगा वो कुछ इस तरीके से होगा, Let's say x square plus y square divide by x square plus x y. ये एक फंक्शन है ना, इसको हम होमोजीनियस फंक्शन बोलेंगे। क्यों? क्योंकि अगर आप x एंड y को लेमड़ा x लेमड़ा y से रिप्लेस करेंगे तो क्या होगा, ये lambda x and lambda y से अगर रिप्लेस करें तो ये lambda x square plus lambda y square divided by, एक काम करते हैं इधर में, चलो रहने देते हैं, lambda x whole square plus lambda x into lambda y. अब ऊपर से लेमड़ा स्क्वायर कॉमन आएगा तो x square plus y square बचेगा, नीचे से भी लेमड़ा स्क्वायर कॉमन आएगा तो x square plus x y बनेगा। फाइनली यहाँ पे lambda square lambda square cut हो जाएगा या फिर लेमड़ा पावर जीरो हो जाएगा, बाकी जो बचा वो एफ ऑफ एक्स वाई है। देखो ऐसे फंक्शन जो है ना एफ ऑफ एक्स वाई वापस आ जाना चाहिए, अगर ऐसा हो रहा है तो इसको होमोजीनियस Differential Equation बोलते हैं। और यहाँ पे जो लेमड़ा का पावर आएगा ना, इसको हम बोलते हैं degree of homogeneous Differential Equation. तो अभी तो इस होमोजीनियस इक्वेशन का डिग्री जीरो है, अदरवाइज क्या होगा कि जब आप फंक्शन में x एंड y को लेमड़ा x लेमड़ा y से रिप्लेस करेंगे तो लेमड़ा पावर n आएगा और बाजू में फंक्शन वापस आ जाएगा, तो इस n को हम बोलेंगे degree of homogeneous Differential Equation. ऐसे दो क्वेश्चन <clears throat> इसी सेशन में हम इससे पहले भी कर चुके हैं। तो होमोजीनियस Differential Equation है, इसमें दो चीज, दो टाइप के क्वेश्चन आ सकते हैं। एक तो होमोजीनियस Differential Equation का डिग्री क्या है, जो दो क्वेश्चन हमने किए, एक दो क्वेश्चन और आगे भी करेंगे। एंड सबसे इंपॉर्टेंट चीज है solution of homogeneous Differential Equation. ये कैसे करना है, तो जो होमोजीनियस Differential Equation है ना, इसको हम वेरिएबल Separable form में कन्वर्ट कर सकते हैं। कैसे कर सकते हैं, चलिए एग्जांपल से आपको समझाने की ट्राई करता हूं। सबसे पहले तो हमारे पास जो है ना डिग्री ही पूछा है। देखिए अभी जो हम डिस्कस कर रहे थे, तो हमारे पास एक फंक्शन है एफ ऑफ एक्स वाई और वो ऐसा है x raise to four minus y raise to four divide by x square minus y square. अगर इस फंक्शन का डिग्री जानना है तो एक्स एंड वाई को लेमड़ा एक्स लेमड़ा वाई से रिप्लेस करिए, तो lambda x raise to four minus lambda y raise to four divided by lambda x whole square plus lambda y whole square. ऊपर से लेमड़ा रेस टू फोर कॉमन आएगा तो x power four minus y power four बन जाएगा, नीचे से लेमड़ा स्क्वायर कॉमन आएगा तो एक्स स्क्वायर और यहाँ पे है माइनस वाई स्क्वायर बनेगा, लेमड़ा स्क्वायर आएगा यहाँ पे और बाजू में एफ ऑफ एक्स वाई बन चुका है। लेमड़ा का पावर जो आता है बाहर कॉमन निकल के, उसी को हम बोलते हैं degree of homogeneous differential equation या फिर होमोजीनियस फंक्शन। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं और यहाँ पे एक क्वेश्चन है, नीचे ऑप्शंस आपको नहीं दिखेंगे। अगेन जिस सोर्स से मैंने ये क्वेश्चन लिए हैं वहां पे सिर्फ वन मार्क एमसीक्यूज थे। तो ये होमोजीनियस का जो खेल है ना, ये दो टाइप में होगा, एक तो दो पार्ट में होगा इसका सॉल्यूशन। स्टार्टिंग में हम क्या करेंगे, होमोजीनियस Differential Equation को वेरिएबल सेपरेबल में कन्वर्ट करेंगे, फिर उसको सोल्व करेंगे। तो क्वेश्चन का लेंथ थोड़ा सा बढ़ जाता है, तो वन मार्क को जस्टिफाई नहीं करता है, फिर भी हमें तो किसी भी क्वेश्चन के लिए रेडी रहना चाहिए, इसलिए एक दो क्वेश्चन मैंने ऐसे भी इस सेशन में ले लिए हैं। और वैसे भी आपका पूरा चैप्टर है ना, वो बहुत ही बेसिक लेवल पे स्ट्रोंग हो जाए, ऐसा इस वीडियो का गोल था, इसलिए भी मैंने इस क्वेश्चन को यहाँ पे ऐड किया है। तो सबसे पहली बात, आपको क्वेश्चन में बोला है कि इसको सोल्व करना है, जिसको सोल्व करना है उसमें dy by D x है, मतलब क्लियर है कि ये एक Differential Equation है और हमें उसका सॉल्यूशन चाहिए। बिल्कुल आपका विजन क्लियर होना चाहिए कि अगर Differential Equation है और उसका सॉल्यूशन फाइंड करना है तो हमें इंटीग्रेशन करना पड़ेगा। इंटीग्रेशन करने के लिए हमारे पास एक मेथड ऑलरेडी अवेलेबल था, वेरिएबल सेपरेबल मेथड। बाकी दो मेथड में हम होमोजीनियस Differential Equation डिस्कस कर रहे हैं, जिसके बारे में अभी हमें कुछ नहीं पता है। तो पहले तो जो पता है वो अप्लाई करने की ट्राई करते हैं। वेरिएबल Separable form में हम dy के साथ y वाले टर्म्स लेते हैं और x वाले टर्म्स को dx के साथ रहने देते हैं। एक मिनट का ब्रेक लीजिए और ट्राई करिए, इसमें x वाले टर्म्स को dx के साथ ले जाइए, y वाले टर्म्स को dy के साथ ले जाने की ट्राई करेंगे। कुछ भी आप कर ले, left hand side right hand side shift करके, दोनों साइड स्क्वेयरिंग करके कुछ भी कर लीजिए, वेरिएबल्स यहाँ पे सेपरेट होने वाले नहीं है। इसका मतलब इस Differential Equation को आप वेरिएबल सेपरेबल मेथड से सॉल्व नहीं कर पाएंगे। तो दूसरा ऑप्शन हमारे पास बचता है होमोजीनियस का, जो हम अभी अप्लाई करेंगे। लेकिन यहाँ पे एक और चीज मैं आपको बताना चाहूंगा कि जब एग्जाम में क्वेश्चन आपके सामने आएगा तो उसमें ऐसा आपको नहीं बोला होगा कि इस मेथड से सोल्व करो, वो आपको डिसाइड करना होगा। क्वेश्चन इसी फॉर्म में होगा जैसा अभी आपको दिख रहा है, तो आपको डिसाइड करना पड़ेगा कि तीन मेथड से में से कौन सा मेथड लगाएंगे। ये कैसे डिसाइड करते हैं, ये कोई भी डिसाइड नहीं कर सकता है। इसको कैसे डिसाइड करना है इसके लिए कोई प्रोसेस अवेलेबल नहीं है। आपको सिंपली क्या करना है, हर एक Differential Equation को सबसे पहले वेरिएबल Separable form से वेरिएबल सेपरेट करके सोल्व करने की ट्राई करनी है। अगर नहीं होता है तो होमोजीनियस से करना है, उससे भी नहीं होता है तो लीनियर Differential Equation वाला मेथड ट्राई करना है। तो अभी हमने देखा कि वेरिएबल सेपरेट नहीं हो रहे हैं, तो हम होमोजीनियस Differential Equation इस पे अप्लाई करने की ट्राई करेंगे। इसमें क्या करना होता है, अब यहाँ पे Homogeneous differential equation को ध्यान से समझिए। Differential Equation में dy by D x भी हो सकता है और dx by dy भी हो सकता है। अगर Differential Equation में dy by D x है और वेरिएबल सेपरेट नहीं हो रहे हैं तो सारे टर्म्स को आपको y by x में कन्वर्ट करने की ट्राई करनी है। यहाँ पे ऑलरेडी सारे टर्म्स y by x में ही है, तो आपको y by x equal to v लेना है। आप y by x equal to t भी ले सकते हैं, कुछ भी ले सकते हैं। एनसीईआरटी में v use करते हैं इसलिए मैंने v use किया है। फिर क्या करना है, x को राइट हैंड साइड में मल्टीप्लाई कर देना है। उसके बाद इसको डिफरेंशिएट करना है with respect to x। Derivative of y with respect to x होता है dy by D x। यहाँ पे प्रोडक्ट रूल लगाना पड़ेगा। V as it is, x का derivative one plus x as it is, v का derivative dv by dx। और फिर ये dy by dx की वैल्यू जो Differential Equation जिसको सॉल्व करना है उसमें पुट करिए, तो v plus x dv by dx equal to right hand side में है v plus square root of v square minus one. उसके बाद हर बार आपको ये v है ना उसको राइट हैंड साइड में ले जाना है, तो माइनस v होगा और इस v के साथ कट हो जाएगा। और अब आप देखेंगे तो वेरिएबल सेपरेट हो सकते हैं, देखो, और यही तो हमारा टारगेट था। जैसे ही वेरिएबल सेपरेट होंगे तो हम इंटीग्रेट कर देंगे। One by square root of v square minus one, इसका इंटीग्रेशन होता है log mod v plus square root of v square minus one, और राइट हैंड साइड में होता है इंटीग्रेशन log mod x। दोनों टर्म्स log में है तो कांस्टेंट टर्म भी log में रखेंगे। और फाइनली राइट हैंड साइड में log plus log log x into c हो जाएगा। फिर दोनों साइड से log हटा देंगे तो v plus square root of v square minus one equal to x into c आ जाएगा ये सॉल्यूशन। लेकिन ध्यान रखना है कि क्वेश्चन में v कौन है उसको कोई नहीं जानता है, तो हमें v की वैल्यू वापस y by x put करनी पड़ेगी। तो y by x plus square root of y square by x square minus one equal to x into c। और एक स्टेप आगे y by x plus square root of y square minus x square divide by x square equal to x into c। एक और last step, y plus square root of y square minus x square equal to x y into c। Sorry, left hand side से x को अगर मल्टीप्लाई करेंगे, राइट हैंड साइड में ऑलरेडी एक x था तो x y नहीं, बट वहां पे x स्क्वायर इंटू सी हो जाएगा और ये फाइनल सॉल्यूशन होगा, जनरल सॉल्यूशन। चलिए एक और क्वेश्चन होमोजीनियस पे करते हैं हम।
यस, यहाँ पे भी अगर आप देखेंगे तो एक Differential Equation आपके सामने है एंड क्वेश्चन है सॉल्व दिस Differential Equation. जैसा कि मैंने बोला, सबसे पहला काम हमें नहीं पता है कि कौन से मेथड से इसको सोल्व करना है, तो सबसे पहले वेरिएबल Separable form ट्राई करेंगे। लेकिन वेरिएबल्स को अगर सेपरेट करने की ट्राई करेंगे तो वेरिएबल सेपरेट नहीं होंगे। ऐसी सिचुएशन में हमें क्या करना है, Homogenous Differential Equation से ट्राई करना है। और इसके लिए मैंने आपको लास्ट क्वेश्चन में बोला सारे टर्म्स y by x के फॉर्म में होने चाहिए। अगर dy by d x दिख रहा है तो, अगर क्वेश्चन में dx by dy है तो फिर सारे टर्म्स x by y के फॉर्म में होने चाहिए। लेकिन अभी dy by dx है तो एक टर्म तो ऑलरेडी y by x में है, ये जो y है इसको y by x में लाना है तो x से डिवाइड करना पड़ेगा। उसको डिवाइड करेंगे तो सब लोग बोलेंगे कि हमको भी डिवाइड करो, तो सबको हम x से डिवाइड करें तो ये वाला x है वो एलिमिनेट हो जाएगा, यहाँ पे y by x आ जाएगा, ये x भी एलिमिनेट हो जाएगा और tan y by x, ऐसा कोई Differential Equation बनेगा। फर्स्ट स्टेप, सारे टर्म्स y by x में आ जाए, उसके बाद y by x equal to v लेना है तो y equal to v x होगा। फिर डिफ्रेंशिएट करेंगे तो dy by d x equal to v plus x dv by d x होगा। ये सारी वैल्यूज Differential Equation में पुट करेंगे तो v plus x dv by dx equal to v plus tan v। Again ये v और ये v कट हो जाएगा और अब बनेगा dv by tan v equal to dx by x। और अब वेरिएबल सेपरेट हो चुके हैं तो सीधा इंटीग्रेशन करेंगे। 1 बाई टेन v होता है cot v dv और 1 बाई x का इंटीग्रेशन तो हमें पता ही है। Cot v का इंटीग्रेशन होता है log mod sin v और राइट हैंड साइड में log mod x। अगेन दो टर्म्स log में है तो c भी कांस्टेंट टर्म भी log c ही पुट करेंगे तो log mod sin v equal to log mod x into c। Log दोनों साइड से कैंसिल कर देंगे, v की वैल्यू y by x रख देंगे और x into c, और ये होगा आपका जनरल सॉल्यूशन। क्लियर? चलिए तो आगे बढ़ते हैं। Next topic is linear Differential Equation. तो अगेन एक बार मैं आपको बहुत जल्दी से बता दूं कि सबसे पहले हमने Differential Equation क्या होता है ये सीखा, उसके बाद order and degree of Differential Equation, after that how to form a Differential Equation, and after that solution of Differential Equation. Solution of differential Differential Equation में सबसे पहले हमने सीखा variable separable method to solve the differential equation. Second method is homogeneous differential equation, and now third and last method to solve the linear solve the differential equation is linear differential equation. तो क्या होता है linear differential equation?
किस तरीके से उसको सोल्व करते हैं, चलिए देखते हैं। लीनियर Differential Equation जो है ना, वो इस टाइप का होता है, dy by d x plus p of x into y equal to q of x. तीन पार्ट है, आपको ध्यान से समझना है। फर्स्ट पार्ट है dy by D x होना चाहिए, सेकेंड पार्ट है कि एक x का फंक्शन होना चाहिए, एंड थर्ड पार्ट है एक x का फंक्शन y के साथ मल्टीप्लिकेशन में होना चाहिए। ये है लीनियर Differential Equation का स्टैंडर्ड फॉर्म। अब आप देखिए कि अगर ऐसा कोई इक्वेशन आपके सामने आ जाए तो ना तो आप वेरिएबल को सेपरेट कर पाएंगे और ना ही आप सारे टर्म्स को y by x या x by y में कन्वर्ट कर पाएंगे। ऐसी सिचुएशन में आपको लीनियर Differential Equation से इस Differential Equation को सोल्व करना पड़ेगा। और ये कैसे होता है, तो सबसे पहला काम आपको करना होता है, इसमें इंटीग्रेटिंग फैक्टर फाइंड करना होता है। इंटीग्रेटिंग फैक्टर क्या होता है, it is e raise to integration of p of x d x. इसको बोलते हैं integrating factor for this linear Differential Equation. ये फाइंड करने के बाद आपको क्या करना है, सीधा इसका सॉल्यूशन लिखना है। सॉल्यूशन होता है y into I f equal to integration of q of x into I f d x. ये होता है ऊपर वाले Differential Equation का सॉल्यूशन। कैसे ये सॉल्यूशन हुआ वो जानना है तो आपको दोनों साइड इंटीग्रेटिंग फैक्टर से मल्टीप्लाई कर देना है। तो यहाँ पे आ जाएगा e raise to integration of p of x d x into d y by d x plus e raise to integration p of x d x into p of x into y equal to e raise to integration p of x d x into q of x. Equation one की दोनों साइड मैंने इंटीग्रेटिंग फैक्टर से मल्टीप्लाई किया। अगर ऐसा आप करेंगे तो लेफ्ट हैंड साइड में जो आपको दिख रहा है, क्या आपको पता है कि it is derivative of e raise to integration p of x d x into y लिखा हुआ है, ध्यान से देखिए। और राइट हैंड साइड में तो integrating factor into q of x लिखा हुआ है। एक बार जल्दी से वेरीफाई करिए कि अगर आपके पास कोई भी ऐसा फंक्शन है e raise to integration p of x d x into y, और अगर आप इसको डिफ्रेंशिएट करते हैं तो क्या होगा, First term as it is, product rule लगाएंगे, सेकेंड टर्म y का derivative dy by dx plus second term y as it is and first term का डेरिवेटिव, फर्स्ट टर्म है e raise to p of x dx, तो उसका होगा e raise to integration of p of x dx and e के पावर में जो भी है उसका डेरिवेटिव मल्टीप्लीकेशन में आएगा जो होता है p of x। अब आपको क्या करना है, इसके दोनों साइड इंटीग्रेशन करना है। अगर आप दोनों साइड इंटीग्रेशन का साइन लगाते हैं तो क्या होगा, ये डिफरेंशिएशन इंटीग्रेशन तो रिमूव हो जाएगा और वहां पे आ जाएगा y इंटू आई एफ, और राइट हैंड साइड में आपको इसका इंटीग्रेशन करना पड़ेगा और ऐसा करने से आपको लीनियर Differential Equation का सॉल्यूशन मिलेगा। उम्मीद करता हूं कि पूरी बात आपको समझ में आई होगी। अगर किसी को समझ में नहीं भी आया है तो आपको सिर्फ ये लीनियर Differential Equation को याद रखना है, मतलब कि दो चीजें, एक कि देखने से आपको पता चलना चाहिए कि लीनियर Differential Equation है, और दूसरी चीज अगर आपको पता चल गया कि ये लीनियर Differential Equation है तो उसमें से p of x and q of x कौन है वो आइडेंटिफाई कर पाने चाहिए। अगर ये हो गया तो फिर इंटीग्रेटिंग फैक्टर भी आप फाइंड कर पाएंगे और ये सॉल्यूशन जो लास्ट में लिखा है वो आपको याद रख लेना है, फिर सीधा उसमें वैल्यूज पुट कर देना है। एक दूसरे टाइप का भी लीनियर Differential Equation आता है और वो होता है ऐसा, dx by dy plus p of y into x equal to q of y। अगर Differential Equation में dy by dx की जगह पे dx by dy है तो Differential Equation जो लीनियर Differential Equation है वो ऐसा बनेगा, और ऐसी सिचुएशन में इसका इंटीग्रेटिंग फैक्टर जो है ना वो होगा e raise to integration of p of y dy, और इस डिफरेंशियल, इस लीनियर Differential Equation का सॉल्यूशन होगा x into I f equal to integration of integrating factor into q of y dy। Clear? तो इस तरीके का अगर लीनियर Differential Equation है तो उसका सॉल्यूशन होगा ये। एक तीसरे टाइप का भी लीनियर Differential Equation आ सकता है, हालांकि आपको इसकी जरूरत नहीं पड़ेगी, लेकिन फिर भी मैं आपको बता देता हूं। dt by dx अगर है तो उसके साथ में होना चाहिए p of x into t equal to q of x, और इस केस में इंटीग्रेटिंग फैक्टर जो है वो बनेगा e raise to integration of p of x d x और इस केस में लीनियर Differential Equation का सॉल्यूशन होगा t into integrating factor equal to integration of integrating factor into q of x d x. Basically ये जो फर्स्ट वाला है उसमें y की जगह पे कोई और वेरिएबल t आ जाए तो भी आप उसको सोल्व कर सकते हैं। बेटर आइडिया मिलेगा अगर आप क्वेश्चंस को सोल्व करेंगे तो। So let's move on to the question. सबसे पहले तो Differential Equation को ध्यान से देखिए, dy by dx plus y by x equal to x square. अभी तो आपको इंटीग्रेटिंग फैक्टर फाइंड करने के लिए बोला है, तो सीधा आपको समझ में आ जाएगा कि जो Differential Equation है वो लीनियर Differential Equation होगा, क्योंकि लीनियर Differential Equation में ही हम इंटीग्रेटिंग फैक्टर फाइंड करते हैं। लेकिन अगर इस Differential Equation को सोल्व करने के लिए बोला होता तो फिर आपको सबसे पहले तो वेरिएबल को सेपरेट करने की ट्राई करनी होती, जो नहीं होती। उसके बाद सबको y by x में कन्वर्ट करने का ट्राई करना पड़ता, जो भी पॉसिबल नहीं है। तो थर्ड ऑप्शन बचता है सिर्फ लीनियर Differential Equation, तो हम वही करेंगे। और इसको आपको देखना पड़ेगा इस तरीके से, it is dy by dx plus f of x in sorry p of x into y equal to q of x. और यहाँ पे आपके सामने p of x बन के आ रहा है वन बाई एक्स, और अगर p of x ये है तो इंटीग्रेटिंग फैक्टर होता है e raise to integration p of x dx। अगर p of x जो है वो वन बाई एक्स है तो उसका इंटीग्रेशन log mod x होगा। और आप जानते होंगे कि log की एक प्रॉपर्टी है कि a की पावर में log x आए और log का बेस भी अगर a है तो ये x हो जाता है। या फिर सिंपली भी अगर आप समझे तो एक्सपोनेंशियल एंड लॉगरिथमिक फंक्शन दोनों एक दूसरे के इनवर्स फंक्शन है, तो वो भी कट हो जाएगा और आपका आंसर आ जाएगा मॉड x, और यही है इंटीग्रेटिंग फैक्टर। क्लियर? चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अगेन एक Differential Equation दिया है और आपको फाइंड करना है इंटीग्रेटिंग फैक्टर। तो ध्यान से देखिए dy by D x है ना, तो फिर जो लीनियर Differential Equation है वो ऐसा होना चाहिए p of x into y equal to q of x। तो p of x यहाँ से निकल के आता है थ्री, तो फिर इंटीग्रेटिंग फैक्टर होना चाहिए e raise to integration of p of x dx, मतलब के e raise to integration of three dx, मतलब के e raise to three x। Clear?
अगर चलो अभी तो इस क्वेश्चन में आपका आंसर आ गया है e raise to three x, but integrating factor की जगह पे आपको सोल्व करने के लिए बोलते तो एक लास्ट टाइम मैं रिपीट करूंगा कि इक्वेशन को देख के आपको पता नहीं चलेगा कि लीनियर Differential Equation है। पता चल जाए तो बहुत अच्छी बात है, अदरवाइज आपको क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले वेरिएबल को सेपरेट करने की ट्राई करनी है। अगर नहीं होते हैं तो सारे टर्म्स को y by x या x by y में कन्वर्ट करने की ट्राई करनी है। अगर ये भी नहीं होता है तो फिर लीनियर Differential Equation में इंटीग्रेटिंग फैक्टर फाइंड करना है और फिर सॉल्यूशन आपको याद होना चाहिए y into I f equal to integration of q of x into I f d x. तो y तो y है, integrating factor e raise to three x मिला है, equal to integration q of x e raise to three x है, इंटीग्रेटिंग फैक्टर भी e raise to three x है और इसका integration. So y into e raise to three x equal to e raise to six x हो चुका है और integration e raise to six x by six होगा प्लस सी होगा। अगर आप चाहे तो दोनों side e raise to three x से डिवाइड कर सकते हैं, तो ये e raise to three x by six plus c into e raise to minus three x होगा और ये होगा गिवन लीनियर Differential Equation का जनरल सॉल्यूशन। क्लियर? आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अगेन इंटीग्रेटिंग फैक्टर पूछा है तो सबसे पहले p of x निकालेंगे और p of x के लिए जो Differential Equation है उसका स्टैंडर्ड फॉर्म आपको पता होना चाहिए कि वो dy by d x plus p of x into y equal to q of x इस फॉर्म में होता है। तो फिर यहाँ से p of x निकल के आता है टू बाई एक्स और फिर इंटीग्रेटिंग फैक्टर जो है वो होगा e raise to integration of p of x d x, मतलब कि e raise to integration two by x d x, तो ये होगा e raise to two, one by x का इंटीग्रेशन लॉग मोड x होता है। अब e एंड लॉग कट तो हो सकता है लेकिन जब तक यहाँ पे टू रहेगा तब तक कट नहीं होगा, तो टू को पावर में ले लो लॉग x का स्क्वायर, अब e एंड लॉग कट हो जाएगा और इंटीग्रेटिंग फैक्टर आएगा x स्क्वायर। क्लियर? चलिए आगे बढ़ते हैं next question. Again integrating factor find करने के लिए बोला है तो सबसे पहले dy by d x plus p of x into y equal to q of x, ये फॉर्म याद होना चाहिए। dy by d x p of x के प्लेस पे आएगा e raise to x into y और q of x हो जाएगा वन, तो यहाँ पे p of x हमारे पास आ गया है e रेस टू x। और अब अगर हम इंटीग्रेटिंग फैक्टर फाइंड करना चाहे तो वो e raise to integration p of x d x से निकलेगा, तो e की पावर में integration of e of x d x आएगा, e पावर x का इंटीग्रेशन e पावर x ही होता है, तो आपका जो इंटीग्रेटिंग फैक्टर है वो भी e की पावर में e पावर x आएगा और ऑप्शन होगा b। क्लियर? चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे।
तो यहाँ पे भी अगर आप क्वेश्चन को देखेंगे तो अब ये स्टैंडर्ड फॉर्म नहीं है, क्योंकि स्टैंडर्ड फॉर्म में ऐसा होता है dy by d x plus p of x into y equal to q of x. Standard form में dy by D x के साथ में कोएफिशिएंट वन होना चाहिए। तो सबसे पहले तो पूरे इक्वेशन को cos स्क्वायर से डिवाइड करो, तो dy by d x plus one by cos square x into y equal to one by cos square x. तो जो Differential Equation है वो बन जाएगा d by d x plus ये sec स्क्वायर x मतलब p of x into y equal to q of x मतलब sec स्क्वायर x। अब इंटीग्रेटिंग फैक्टर अगर चाहिए तो e की पावर में integration of p of x d x करना पड़ेगा। Sec स्क्वायर का इंटीग्रेशन tan x होता है, तो ये हो जाएगा e raise to tan x और इंटीग्रेटिंग फैक्टर आ जाएगा e raise to tan x। अगर आपको सॉल्व करने के लिए बोला होता तो आपको सॉल्यूशन इसका याद होना चाहिए कि y into I f equal to integration of q of x into I f d x. तो y into e raise to tan x equal to q of x हमारे पास था sec स्क्वायर x और इंटीग्रेटिंग फैक्टर आ चुका है e raise to tan x d x. Tan x का डेरिवेटिव बाजू में है तो tan x इक्वल टू आप क्या ले सकते हैं t, तो sec square x d x equal to हो जाएगा dt और क्वेश्चन आपका बन जाएगा y into e raise to tan x equal to integration of e raise to t d t और e रेस टू टी का integration e raise to t होता है, t के प्लेस पे वापस tan x रख देंगे। अगर आप चाहें तो e raise to tan x से दोनों साइड डिवाइड कर देंगे तो y equal to one plus c into e raise to minus tan x, ये आपका आंसर होगा, मतलब कि इस Differential Equation का सॉल्यूशन होगा। Next question again integrating factor पूछा है, तो जैसा कि मैंने बोला dy by D x का कोएफिशिएंट है ना वो वन होना चाहिए, तो पूरे इक्वेशन को x log x से डिवाइड करें तो dy by d x plus one by x log x, ये p of x हो जाएगा into y equal to q of x two by x. और यहाँ पे थोड़ा सा प्रिंटिंग मिस्टेक जैसा कुछ लग रहा है क्योंकि ये log x raise to x है कि log x base e raise to x है, कुछ समझ में नहीं आ रहा है, तो मैं एज इट इज लिख देता हूँ जैसा है x raise to x e ऐसा, और इसको डिवाइड कर देते हैं x log x से क्योंकि ये q of x बनने वाला है और इंटीग्रेटिंग फैक्टर में हमें उसकी कोई जरूरत है नहीं। तो अब ये हमारे लिए p of x बन चुका है और इंटीग्रेटिंग फैक्टर जो है वो e raise to integration p of x d x होता है, तो e raise to integration one by x log x d x होता है। अब इंटीग्रेशन आपका बहुत स्ट्रोंग होना चाहिए, one by x log x दिखना चाहिए और फिर इंटीग्रेशन ये फंक्शन है और ऊपर उसका डेरिवेटिव है तो इंटीग्रेशन होगा लॉग मॉड लॉग एक्स और फिर ई एन लॉग कट हो जाएगा और लॉग एक्स आपका इंटीग्रेटिंग फैक्टर बनेगा। क्लियर? तो भैया चाहे डिफाइनाइट इंटीग्रेशन हो, एप्लीकेशन ऑफ इंटीग्रेशन हो या फिर आपका Differential Equation हो, तीनों ही चैप्टर को अगर आपको अच्छे से करना है तो इनडिफाइनाइट इंटीग्रेशन आपका स्ट्रोंग होना चाहिए। और इनडिफाइनाइट इंटीग्रेशन का आप प्लेलिस्ट चेक करना, वहां पे कुछ टॉपिक्स है वो डिस्कस किए हुए हैं और मोस्टली आपको बेसिक इंटीग्रेशन की जितनी जरूरत है वो सारे वीडियोस अवेलेबल हैं। चलिए आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अगेन इंटीग्रेटिंग फैक्टर फाइंड करना है और अगेन आपके पास यहाँ पे मल्टीप्लिकेशन में x है, तो सबसे पहले dy by D x का कोएफिशिएंट वन बनाना पड़ेगा, तो हम सबको x से डिवाइड करेंगे तो one plus y by x आएगा। अब आपको समझना पड़ेगा कि dy by D x के साथ में ये y by x को इधर लेना पड़ेगा ताकि इसको हम ऐसे लिख सके dy by d x plus minus one by x into y equal to one, ताकि ये जो है ना ये p ऑफ x बन जाए और इंटीग्रेटिंग फैक्टर जो है वो बने e raise to integration minus p of x sorry p of x d x, और ये होता है minus log mod x. Minus है तब तक ये ई एन लॉग कट नहीं होगा, तो माइनस को पावर में ले लीजिए तो x का इनवर्स हो जाएगा, फिर x n sorry E n log cut हो जाएगा और वन बाई एक्स जो है ना वो हो जाएगा इंटीग्रेटिंग फैक्टर। अगर आपको सोल्व करना है तो सॉल्यूशन आपको याद होना चाहिए, y into I f equal to integration of I f into q of x d x. Y into I f is one by x, integration of one by x into q of x हमारे लिए वन था, और वन बाई एक्स का इंटीग्रेशन तो आप जानते होंगे लॉग मोड एक्स होता है प्लस सी, और ये इस लीनियर Differential Equation का सॉल्यूशन है। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। ओ, और यहाँ पे आपका लीनियर Differential Equation है ना वो खत्म होता है, लेकिन मेरी एक पर्सनल एक्सपेक्टेशन ये थी कि मैं एक और ऐसा क्वेश्चन आपको करवाऊं जिसमें d x by d y आता हो। चलिए सिर्फ इंटीग्रेटिंग फैक्टर फाइंड करने के लिए आपको सिखा रहा हूं, क्योंकि अब इसमें सॉल्यूशन मैंने रैंडमली इक्वेशन ऐसे ही लिख दिया है तो पता नहीं कि ये करेक्ट इक्वेशन है कि नहीं। तो जब भी देखिए अभी हमने जितने भी लीनियर Differential Equation देखे वो सब में dy by D x था, लेकिन अगर d x by d y आ जाए तो आपको उसका स्टैंडर्ड फॉर्म याद होना चाहिए, d x by d y plus p of y into x equal to q of y, मतलब कि यहाँ पे साइन वाई होना चाहिए।
तो अब आप देखिए कि x के साथ में जो है ना उसको p of y बोलते हैं, तो अभी के लिए p of y हमारे लिए हो गया y, और ऐसी सिचुएशन में इंटीग्रेटिंग फैक्टर होता है e raise to integration p of y d y, और ये होगा e raise to integration of y मतलब y स्क्वायर, ठीक है। तो इस Differential Equation का इंटीग्रेटिंग फैक्टर होगा e raise to y square. Clear? चलिए तो अब लास्ट टॉपिक जो है उसको भी हम डिस्कस करते हैं, which is subtangent and subnormal, और actually it is length of subtangent and subnormal. अगर gujcet के प्रीवियस ईयर के पेपर्स आप देखेंगे तो उसमें आई थिंक दो तीन क्वेश्चन आपको मिलेंगे length of subtangent and subnormal पे, और इवन जो लास्ट ईयर का पेपर है 2022 उसमें भी आपको length of subtangent and subnormal पे क्वेश्चन मिलेगा। तो थ्योरी समझते हैं, फॉर्मूला देखते हैं और फिर कुछ क्वेश्चंस करेंगे। तो सबसे पहले आपको समझना पड़ेगा कि अगर आपके पास कोई भी एक फंक्शन है ऐसा, मान लीजिए ये एफ ऑफ एक्स है, इसके किसी भी पॉइंट पे अगर आप टेंजेंट ड्रॉ करें तो मान लीजिए कि ये इस पॉइंट, ये पॉइंट अगर x कोमा वाई है तो x कोमा वाई पे ये टेंजेंट है। अब अगर नॉर्मल यहाँ पे ड्रॉ करने, ओहो फिगर खराब हो गया, चलिए एक बार फिर से ट्राई करते हैं। ड्राइंग मेरा जो है ना वो थोड़ा सा हटके है, इस बार मैं कोई रिस्क नहीं लेना चाहता तो पहले टेंजेंट बना देता हूं और अब मैं बनाऊंगा फंक्शन। ये चलिए, तो ये फंक्शन है और ये हमारा टेंजेंट है, और यहाँ पे टेंजेंट को एक परपेंडिकुलर लाइन ड्रॉ करूँ तो ये होगा नॉर्मल, ये होगा टेंजेंट, ये है point of contact x comma y. सोचो अगर ये x कोमा वाई है तो यहाँ से जो फुट ऑफ परपेंडिकुलर ड्रॉ करूंगा वो ओरिजिन से x यूनिट की डिस्टेंस पे होगा और ये जो हाइट है ये y होगी। क्लियर इतनी बात? अब जो पॉइंट ऑफ कांटेक्ट है वहां से आप x एक्सिस पे जो फुट ऑफ परपेंडिकुलर ड्रॉ करेंगे, अगर मान लीजिए ये पॉइंट P है और ये पॉइंट A है और ये पॉइंट B है और ये C है, तो किसी भी फंक्शन f ऑफ x के लिए कोई भी उसका पॉइंट ऑफ कांटेक्ट है वहां से जो आप टेंजेंट ड्रॉ करते हैं वो टेंजेंट x एक्सिस को जहां पे इंटरसेक्ट करेगा वो इंटरसेक्टिंग पॉइंट और ये फुट ऑफ परपेंडिकुलर के बीच का जो डिस्टेंस होगा उसको हम बोलेंगे length of subtangent. AB is called, sorry, length of, हाँ, subtangent.
टेंजेंट के इंटरसेक्टिंग पॉइंट से एंड पॉइंट ऑफ कॉन्टेक्ट के फुट ऑफ परपेंडिकुलर के बीच का जो डिस्टेंस होगा उसको बोलेंगे Length of Subtangent। और अगर ये हमें फाइंड करना है तो कैसे करें, तो देखिए अगर आपके पास ये एंगल आपको पता है कि थीटा है तो ये वाला जो एंगल है ये पाई माइनस थीटा होगा। अगर आपको ए बी चाहिए और ये आपको पता है कि वाई है, ठीक है, तो इसमें अगर मैं टेन थीटा लगा दूं इन ट्रायंगल पी ए बी, तो टेन थीटा की वैल्यू मुझे मिलने, sorry tan pi minus theta, तो टेन पाई माइनस थीटा जो है ना वो होगा y divide by A B, और मुझे चाहिए ए बी तो वो होगा y by tan pi minus theta, तो टेन थीटा होता है लेकिन सेकेंड क्वाड्रेंट में टेन नेगेटिव होता है तो माइनस आएगा, लेकिन माइनस की जरूरत नहीं पड़ेगी क्योंकि हम डिस्टेंस या लेंथ निकाल रहे हैं, तो y by tan theta या टेन थीटा को हम d y by d x भी बोलते हैं, तो y divide by d y by d x, ये होगा Length of Subtangent। और अगर आप बात करें Length of Subnormal की, तो यही फुट ऑफ परपेंडिकुलर से नॉर्मल जो एक्स एक्सिस को इंटरसेक्ट करेगा उसके बीच का जो डिस्टेंस है उसको हम बोलेंगे Length of Subnormal। तो अगर वापस इसी ट्रायंगल में, इसी ट्रायंगल में तो नहीं, बट ये 90 डिग्री है टेंजेंट एंड नॉर्मल के बीच का डिस्टेंस, तो angle P plus angle C plus angle B जो है ना वो तो होगा पाई 180। एंगल P हमें पता है 90 डिग्री है, एंगल C हमें फाइंड करना है, angle B pi minus theta है और इक्वल टू है पाई। ये पाई और पाई कैंसिल हो जाएगा तो एंगल C आपको मिलेगा थीटा माइनस पाई बाई टू से, ठीक है। अब ट्रायंगल जो आपको दिख रहा है पी ए सी, इसमें अगर मैं टेन थीटा लगाऊं, मतलब कि टेन सी, सी मतलब थीटा माइनस पाई बाई टू, तो ये होगा y divide by A C, ठीक है। और ए सी जो है ना वो है Length of Subnormal, तो A C equal to y by ये टेन में pi by two minus theta कर देता हूँ और माइनस को बाहर निकाल लेता हूँ, तो ये हो जाएगा y बाई कोट थीटा। और क्योंकि हमें लेंथ निकालनी है तो नेगेटिव साइन तो हम वैसे भी कंसीडर नहीं करेंगे। सो फाइनली अगर आप देख पा रहे हैं तो Length of Subnormal जो है ना ए सी, वो हमें मिलेगा y इंटू टेन थीटा का मॉड्यूलस। और फाइनली ए सी जो है टेन थीटा को हम d y by d x भी बोल सकते हैं। तो ऐसा होगा Length of Subnormal।
In short आपको क्या याद रखना है, दो चीजें, Length of Subtangent ये होगा y divide by dy by dx का mod, and length of subnormal पूछे तो ये होगा y into dy by dx का मोड। ये कैसे आया वो हमने प्रीवियस स्लाइड में सीखा। अगर ये डेरिवेशन आपको समझ में नहीं भी आया है तो हमारा मेन काम है आपको ये याद रखना है। क्लियर? चलिए अब बढ़ते हैं आगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे, और हमें पूछा है length of sub sub tangent at the point one comma minus two on the y square equal to four x. तो हमें पता है कि Length of Subtangent होता है y divide by dy by dx. Clear? Y मतलब उस पॉइंट का y coordinate, तो वो तो हमारे पास है minus two, dy by d x नहीं पता है तो वो हम निकाल लेंगे यहाँ से। Y square अगर फोर एक्स है, इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे तो two y dy by d x equal to four मिलेगा। So dy by d x equal to two by y आएगा, और y again हमें पता है कितना है, y coordinate minus two, तो dy by d x आया है माइनस वन, और फाइनल आंसर आपका आ जाएगा two, length of subtangent. Clear? चलिए आगे बढ़ते हैं। Again length of Subtangent, तो आप जानते हैं Length of Subtangent just याद होना चाहिए, ये होता है y divide by dy by dx का मोड। Y मतलब पॉइंट ऑफ कॉन्टेक्ट का y coordinate which is four, and dy by dx तो हम निकाल सकते हैं, y square equal to minus x है तो derivative two y dy by dx equal to minus eight होगा। So dy by dx equal to minus four by y होगा। अगेन y के प्लेस पे y coordinate पुट करें तो फोर, तो ये माइनस वन हो गया, मतलब dy by dx minus one हो गया, तो माइनस फोर आएगा। लेकिन हम लेंथ निकाल रहे हैं तो मॉड्यूलस लेना पड़ेगा और आंसर आएगा फोर। चलिए बहुत जल्दी से Length of Subnormal की बात हो रही है तो आपको पता होना चाहिए Length of Subnormal ये होता है y into d y by d x का मोड। Y मतलब पॉइंट ऑफ कॉन्टेक्ट का y coordinate which is minus two, dy by d x नहीं पता है तो निकालना पड़ेगा, x square equal to minus eight y, ये फंक्शन है, इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे तो two x equal to minus eight d y by d x, और इस तरीके से हमें d y by d x मिलेगा x divide by minus four, और x जो है उसके प्लेस पे हम रखेंगे x कोऑर्डिनेट, तो फोर बाई माइनस फोर मतलब कि माइनस वन, और यहाँ पे आ जाएगा माइनस वन, तो आपका आंसर आ जाएगा two, which is length of subnormal. चलिए next again length of Subtangent पूछा है, तो Length of Subtangent जस्ट आपको याद होना चाहिए, it is y divided by d y by d x का मॉड्यूलस। Y मतलब पॉइंट ऑफ कॉन्टेक्ट का y coordinate which is one, और dy by d x हमें फाइंड करना पड़ेगा x square minus y square equal to eight के डिफ्रेंसिएशन से। तो यहाँ पे हमारे पास एक्स स्क्वायर का डेरिवेटिव टू एक्स होगा माइनस वाई स्क्वायर का derivative two y into d y by d x होगा, एट कॉन्स्टेंट है, डेरिवेटिव जीरो होगा, ये टर्म राइट साइड में जाएगी तो two x equal to two y d y by d x होगा। फाइनली यहाँ से d y by d x हमें मिलेगा टू टू कैंसल और x by y, x y की जगह पे x and y coordinate put करेंगे तो थ्री बाई वन मतलब कि थ्री मिलेगा। D y by d x three मिला है तो आपका answer length of Subtangent होगा वन बाई थ्री। चलिए अगेन आपको पूछा है Length of Subnormal, तो सिर्फ आपको याद होना चाहिए length of subnormal is equal to y into d y by d x का मॉड्यूलस। Y मतलब पॉइंट ऑफ कॉन्टेक्ट का y coordinate, d y by d x आपको फाइंड करना पड़ेगा again x square minus y square equal to eight को डिफ्रेंशिएट करके two x minus two y d y by d x equal to zero, एक टर्म राइट साइड में जाएगी तो two y d y by d x equal to two x होगा, टू टू कट हो जाएगा and d y by d x equal to x by y मिलेगा। एक्स वाई मतलब x and y coordinate of the point of contact, तो d y by d x मिला थ्री, थ्री इंटू वन थ्री होता है, उसका मोड भी थ्री होता है, और इस तरीके से Length of Subnormal भी आपको मिलेगा थ्री। चलिए एक बार फिर से Length of Subnormal आपको याद होना चाहिए, Length of Subnormal. देखिए एक और इंटरेस्टिंग बात आपको बताता हूँ, आपने अगर एनसीईआरटी अच्छे से स्टडी की है तो आपको पता होगा कि length of Subtangent and length of subnormal, ये जो टॉपिक है ना, ये एनसीईआरटी में कहीं पे भी नहीं है, फिर भी gujcet की एग्जाम में कई बार पूछते हैं, इसीलिए मैंने इस टॉपिक को बहुत सीरियसली लिया है। इसको डिटेल में length of Subtangent and subnormal के जो फॉर्मूला है y by d y by d x and y into d y by d x कैसे आया वो डिराइव भी करवाया, और अभी बहुत सारे क्वेश्चंस भी उस पर कर रहे हैं।
तो इसको ध्यान से आपको देखना जरूरी है। और मुझे लगता है इतने क्वेश्चन करने के बाद आपको Length of Subtangent and Subnormal याद भी रह गया होगा। तो बोलो Length of Subnormal होता है y into d y by d x का मोड। Y मतलब पॉइंट ऑफ कॉन्टेक्ट का y कोऑर्डिनेट और वो वन है। D y by d x हमें अलग से निकालना पड़ेगा, उसके लिए x square equal to four y को डिफ्रेंशिएट करना पड़ेगा, तो two x equal to four into d y by d x, और इस तरीके से d y by d x हमें मिलता है एक्स बाई टू, और x की जगह पे पॉइंट ऑफ कॉन्टेक्ट का x कोऑर्डिनेट रखेंगे तो हमें d y by d x minus one मिलेगा और आपका आंसर आएगा माइनस वन। लेकिन मोड है और वैसे भी लेंथ है तो वो पॉजिटिव ही होगा। और आगे बात करते हैं अगेन Length of Subtangent. तो क्या आपको याद है कि Length of Subtangent होती है y divide by dy by dx। Y मतलब y coordinate minus two, dy by dx हमें फाइंड करना पड़ेगा। तो y square equal to four x है, डेरिवेटिव करेंगे तो two y dy by d x होगा और ये फोर होगा, और यहाँ से आपको dy by d x मिलेगा टू बाई वाई, वाई की वैल्यू पुट करेंगे तो टू बाई माइनस टू और ये माइनस वन आया है, तो आपका फाइनल आंसर होगा टू, और ये होगा Length of Subtangent. चलिए आगे बढ़ते हैं और यहाँ पे आपके Length of Subtangent and Subnormal का टॉपिक भी कंप्लीट होता है। इसके बाद आपको पता होगा कि Differential Equation जो चैप्टर है उसमें कुछ वर्ड प्रॉब्लम्स भी आते हैं, तो एक आध वर्ड प्रॉब्लम भी देख लेते हैं। The rate of increase of population of a city is three percent every year. तो किसी सिटी का पॉपुलेशन अगर P है तो वो उसका रेट ऑफ इंक्रीज या रेट ऑफ चेंज क्या होता है, derivative dp by dt। ये कितना है, it is three percent of P, बोले तो थ्री बाई हंड्रेड पी। तो dp by dt हमें मिला ऐसा। अब हमें बोला है कि t, अ, मतलब टाइम है और p मतलब पॉपुलेशन है, तो formula of p in terms of t हमें निकालना है। तो p एंड t के बीच का रिलेशन चाहिए तो वेरिएबल Separable form से इसको सोल्व करेंगे, तो dp के साथ p आ जाएगा और थ्री बाई हंड्रेड के साथ dt तो है ही। फिर दोनों साइड इंटीग्रेशन करेंगे तो ये हो जाएगा log mod p equal to three by hundred into t plus c आएगा। लेकिन यहाँ पे log वाली टर्म नहीं दिख रही है, उसकी जगह पे एक्सपोनेंशियल वाली टर्म दिख रही है। इसका मतलब किसी ने c की जगह पे log c लिया होगा। इसके बाद आपको क्या करना चाहिए, log p minus log c कर देना चाहिए और इधर थ्री टी बाई हंड्रेड तो है ही।
फिर log की property log p by c हो जाएगा और ये थ्री टी बाई हंड्रेड होगा। फिर log को सामने ले जाएंगे तो एक्सपोनेंशियल हो जाएगा, फिर c को भी मल्टीप्लाई कर देंगे तो finally p equal to c into e raise to three t by hundred. ऐसा कहीं पे दिख रहा है, p equal to c into e raise to three t by hundred और ये है ऑप्शन सी। क्लियर? चलिए आगे बढ़ते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे आपका जो चैप्टर है Differential Equation ये कंप्लीट होता है। बहुत ही जल्दी से सिर्फ 60 सेकेंड में आपको पूरा चैप्टर Recape करवा देता हूं। स्टार्टिंग में हमने सीखा Differential Equation किसको बोलते हैं, तो वो सारे इक्वेशन जिसमें डिफरेंशियल कोएफिशिएंट प्रेजेंट होता है, मतलब कि dy by dx या d2y by dx2 ऐसे टर्म्स होते हैं जिस इक्वेशन में, ऐसे इक्वेशन को Differential Equation बोलते हैं। What is, what are the degree and order of the differential equation, second point हमने सीखा। तो Differential Equation जितनी बार डिफरेंशिएशन करने से मिला होगा वो हाईएस्ट ऑर्डर को हम बोलेंगे order of differential equation, and highest order का जो डिग्री होगा, जो पावर होगा, जो एक्सपोनेंट होगा, उसको बोलेंगे Degree of Differential Equation. उसके बाद हमने सीखा Formation of Differential Equation. तो एक सॉल्यूशन या एक इक्वेशन आपको दिया होगा, अगर आपको Differential Equation form करना है तो आपको डिफरेंशिएशन करना होगा। कितनी बार डिफरेंशिएशन करेंगे, तो गिवन इक्वेशन में जितने आर्बिट्ररी कांस्टेंट होंगे उतनी बार डिफरेंशिएशन करने से आपको Differential Equation मिलता है। एक चीज का ध्यान रखना है कि Differential Equation should be free from arbitrary constant. तो जैसे ही मान लीजिए कोई इक्वेशन में दो आर्बिट्ररी कांस्टेंट है तो उसका Differential Equation आपको फाइंड करना है तो दो बार डिफरेंशिएशन करना पड़ेगा, लेकिन at the end of second derivative all the arbitrary constant from the differential equation should be removed. ये चीज का ध्यान रखना है। उसके बाद हम आए चैप्टर के सेकंड सेगमेंट पे, which is solution of differential equation. हमने देखा कि किसी भी Differential Equation को सोल्व करने के लिए हमारे पास तीन मेथड है, जिसमें फर्स्ट मेथड है Variable Separable मेथड, जिसमें हम x and y variable जो है उसको सेपरेट करते हैं और उसके बाद इंटीग्रेट करते हैं। अगर किसी Differential Equation में वेरिएबल सेपरेट नहीं हो पा रहे हैं तो हम Homogenous Differential Equation से उसको सोल्व करने की ट्राई करेंगे। इसमें क्या होता है कि dy by dx या dx by dy को सब्जेक्ट बनाना है, उसके बाद सारे टर्म्स y by x या x by y में होने चाहिए। अगर ऐसा हो रहा है तो y by x या x by y को v लेके आप डिफरेंशिएट करके dy by dx की वैल्यू पुट करेंगे और फिर Variable Separable form में कन्वर्ट हो जाएगा। अगर ऐसा भी नहीं होता है तो तीसरा है Linear Differential Equation, जिसका स्टैंडर्ड फॉर्म है वो अगर आइडेंटिफाई होता है तो इंटीग्रेटिंग फैक्टर फाइंड करना है, फिर उसका डायरेक्ट सॉल्यूशन जो आपको याद है वो पुट कर देना है।
क्लियर? और उसके बाद एक और एक्स्ट्रा टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट हमने सीखा, length of subtangent and length of subnormal. उस पर बहुत सारे क्वेश्चन किए, आपको याद होगा Length of Subtangent के लिए पॉइंट ऑफ कॉन्टेक्ट का y coordinate divide by d y by d x होता है, and length of subnormal के लिए पॉइंट ऑफ कॉन्टेक्ट का y coordinate into d y by d x करना होता है। ये दोनों ही लेंथ है, इसलिए answer should be positive quantity. Clear? उम्मीद करता हूं आज का वीडियो आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल रहा होगा और आप आने वाला जो भी एग्जाम दे रहे हैं उसमें इस वीडियो का बहुत बड़ा रोल होगा, इसकी वजह से आपको बहुत सारे मार्क्स का बेनिफिट मिलेगा। अब लास्ट में एक और चीज मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूं। आजकल आप लोग जैसे यूट्यूब पे देखते होंगे और मैं भी कभी-कभी फ्री टाइम में जब भी मुझे आ, मेरे रेगुलर शेड्यूल में से टाइम मिलता है तो मैं ट्राई करता हूं कि बच्चों के लिए हेल्पफुल जो भी कंटेंट है वो यहाँ पे आपको प्रोवाइड करवा सकूं। हालांकि मेरे पास बहुत कम टाइम होता है तो मैं वीडियोस बहुत कम अपलोड कर पाता हूँ, लेकिन फिर भी जब भी मेरे पास टाइम होता है मैं कुछ ना कुछ ऐसा कंटेंट डिलीवर करने की ट्राई करता हूँ जिससे मिनिमम टाइम में बच्चों को मैक्सिमम रिजल्ट मिले, मिनिमम वर्क करके मैक्सिमम आउटपुट कैसे मिले, इस सोच के साथ सारे वीडियोस मैं डिजाइन करता हूँ। लेकिन आजकल मैं यूट्यूब पे जो भी देखता हूँ वो आपके साथ थोड़ा सा शेयर करना चाहता हूँ। पिछले कुछ टाइम से मैं देख रहा हूँ कि बड़े-बड़े जो प्लेटफॉर्म है वो तो बहुत टाइम से ये काम कर रहे हैं कि अपने अलग-अलग कोर्सेज बना के उसको सेल कर रहे हैं, लेकिन आजकल बहुत छोटे लेवल के जो यूट्यूबर है जिसके बहुत कम सब्सक्राइबर है वो लोग भी अपने पेड कोर्स जो है वो मार्केट में ला रहे हैं। और मैं ये नहीं बोल रहा हूं कि ये गलत है, लेकिन इसके सामने एक ऐसा प्रोडक्ट मैं आपके सामने रख रहा हूं जो फ्री ऑफ कॉस्ट है और मेरे चैनल पे जितने भी वीडियोस है उसमें सारे वीडियोस पब्लिक है। एक भी वीडियो आपको ऐसा नहीं मिलेगा जिस पे कोई भी रेस्ट्रिक्शन हो, सब लोगों के लिए वो ओपन है। अब ये चीज मैं आपको इसलिए बता रहा हूं क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि क्या कहीं ऐसा तो नहीं हो रहा है कि बच्चों के माइंड में ऐसा है कि अच्छा ये पेड है तो इसमें कंटेंट में दम होगा और ये फ्री है तो चलो टाइम पास के लिए दो तीन मिनट देख लेते हैं, बाकी इसमें कोई दम नहीं होगा। अगर जो लोग पेड कोर्सेज बेच रहे हैं वो गलत है ऐसा भी मैं नहीं मान रहा हूं, और ये करना कुछ गलत भी नहीं है, लेकिन मेरा पॉइंट सिर्फ यही है कि मेरा चैनल फ्री है, मैं किसी भी एक्सपेक्टेशन के बगैर मैं ये अपना ड्यूटी कर रहा हूं। तो रिक्वेस्ट आपसे सिर्फ इतना है कि आप ऐसा बिल्कुल ना समझे कि ये कंटेंट फ्री है तो ये कंटेंट में दम नहीं है। सिर्फ आपसे ये रिक्वेस्ट है। हालांकि अगर सीरियसली आप किसी भी एक वीडियो को भी उठा के देख लेंगे और सीरियसली आप प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो आप रियलाइज करेंगे और मुझे आपको बताने की जरूरत नहीं पड़ेगी। और अगर ऐसा होता है तो ये जो वीडियोस है इसको मैक्सिमम लोगों तक पहुंचाइए, क्योंकि आजकल यूट्यूब पे जो भी कंटेंट अवेलेबल है उसमें अच्छा भी है बुरा भी है वो तो ठीक है, लेकिन सारा जो वीडियोस होते हैं उसका एनालिसिस मेरा ये कहता है कि जितना भी कंटेंट डिलीवर होता है उससे ज्यादा टाइम पास ज्यादा होता है, ठीक है। इसकी ऑपोजिट हमारे चैनल पे जितने भी वीडियोस है इस पे सब जगह पे आपको प्योर कंटेंट मिलेगा, बीच में कोई भी फालतू की डिस्कशन नहीं होगी। बहुत टाइम के बाद ये पाँच मिनट का डिस्कशन मैं आपके साथ कर रहा हूं। मुझे लगा कि ये मैसेज आप तक पहुंचाना बहुत जरूरी है। अगर आपको सही लगे तो ठीक है, अदरवाइज आप अपना काम करते रहिए और मैं अपना काम करता रहूंगा। Thank you for your support and take care. मिलते हैं बहुत जल्दी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, गुड बाय।